हेलो फ्रेंड्स, जय CLC. Myself Kishore Shekhawat. आज हम Physics Punch अर्थ पर चर्चा करेंगे, जिसमें Wave Theory और Doppler Effect, इसके इंपॉर्टेंट 45 क्वेश्चंस और साथ में इनके आसपास की जो थ्योरी है वो हम आपसे साझा करेंगे। और ये भी आपको पता है कि जो Wave Theory का Topic है और डॉपलर, इनसे हमेशा हर साल NEET में अच्छे क्वेश्चंस आते हैं, स्कोरिंग क्वेश्चन आते हैं, और ये क्वेश्चन किसी के गलत नहीं होने चाहिए। अक्सर क्या होता है, हो सकता है किसी और Topic में क्वेश्चन आपके हार्ड हों और वो आप उनको छोड़ दें, मतलब बहुत ज्यादा टिपिकल क्वेश्चन आपने छोड़ दिया, बट इस Topic से क्वेश्चन जो आते हैं, अभी तो जो क्वेश्चन पूछे गए हैं बहुत सरल कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछे गए हैं और वो हम सबको आने चाहिए। ओके, तो स्टार्ट करते हैं इसका पहला क्वेश्चन। तो पहले क्वेश्चन में देखो क्या पूछा आपसे, a closed organ pipe closed at one end is excited so as to support the third overtone, यानी उसमें थर्ड ओवरटोन है वो बन रहा है। It is then found that there are in the pipe, तो ऐसे केस में उस पाइप में क्या है, ऑप्शंस के बेस में उसने पूछा है कितने इसमें नोड बनेंगे, कितने इसमें एंटी नोड बनेंगे। तो देखें क्वेश्चन था किसका, क्वेश्चन था क्लोज्ड ऑर्गन पाइप का। तो जैसे ही ये क्वेश्चन आता है, तो जैसे मान लो अपन बात करें यहाँ पे, एक तो कौन सा सीओपी होता है और दूसरा अपने होता है कौन सा ओओपी, क्लोज्ड ऑर्गन पाइप, और कौन सा दूसरा ओपन ऑर्गन पाइप। ये एक एंड से कैसा होता है क्लोज, एक से होता है आपका ओपन, ये दोनों एंड से कैसा होता है ओपन होता है। बात ठीक है, ओके। तो जो इसका फंडामेंटल टोन होता है फर्स्ट वाला, उसको हमको अच्छे से आना चाहिए। देखो वो आपको अच्छे से आना चाहिए।
पहला था सीओपी और ये लो साहब कौन सा ओओपी। ठीक है, कलर चेंज कर लूं एक बार, ब्लैक वाला सही रहता है। तो देखें आप, जो सीओपी की फंडामेंटल टोन वाला या फर्स्ट जो इसका होता है हार्मोनिक, प्रथम सनादी, उसकी जो फ्रीक्वेंसी और ओओपी की फर्स्ट हार्मोनिक, ये हम सबको अच्छे से आनी चाहिए। देखो आप जानते हैं इसकी फर्स्ट जो हार्मोनिक है या इसका फंडामेंटल टोन है, मूल स्वर जो इसका है, जिसको अपन प्रथम सन्नादी भी कहते हैं, उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी हुआ करती है, उसको नीचे लेता हूं। यह है बेटे जी वी बाई फोर एल। और ओओपी की फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कितनी होती है बच्चों, ये होती है वी बाई टू एल। पहले कुछ बातें अपन यहाँ डिस्कस करें ताकि आगे वाले क्वेश्चन आपके आसानी से हो जाएं। ये सीओपी है, इसका फर्स्ट कितना वी बाई फोर एल है, जिसके नाम आप बोलते हो तो इसको अपन क्या कहते हैं, ये आपका फर्स्ट हार्मोनिक है, फर्स्ट आपका कहलाता है, ये कौन सा, ये फंडामेंटल टोन भी कहलाता है, यानी प्रथम सनादी है, इसको मूल स्वर भी कहते हैं। ऐसे ये आपका फर्स्ट आपका हार्मोनिक है, प्रथम सनादी है, मूल स्वर कहलाता है। आप ये जानते हैं कि सीओपी में ओड हार्मोनिक्स बनती हैं, इसमें सारी बनती हैं, ओड और इवन बनती हैं। इसलिए यहां तो आप बात करेंगे तो इसका टू we by कितना टू एल बी होगा बच्चों, यहाँ कितना थ्री we by कौन सा आपका टू एल बी होना है, और यहाँ पे आप इसको फोर वी अपॉन कितना टू एल बोलेंगे, यानी इसमें सारे प्रकार की हार्मोनिक्स बनती हैं। इसीलिए ओओपी पे Best जो फ्लूट होती है, बांसुरी होती है, उसके स्वर कैसे मीठे होते हैं, और इस वाले में ऐसा नहीं होता है। यहाँ ओनली कैसे बनते हैं, ओड हार्मोनिक्स, यानी वी बाई फोर एल और कितना थ्री वी बाई कौन सा आपका फोर एल, और कौन सा यहाँ कर दूं, देखो यहाँ पर ये आपका फाइव वी अपॉन कितना फोर एल, इस प्रकार की हार्मोनी बनते हैं। अब कुछ नाम भी इसके इंपॉर्टेंट है। देखो इसको अपन ने बोला कौन सा फंडामेंटल टोन, मूल स्वर, इसको हम बोलेंगे प्रथम अधिस्वर, चाहे इसकी फ्रीक्वेंसी कैसी भी है। इसको बोलेंगे फर्स्ट ओवरटोन, ये आपका सेकंड ओवरटोन, समझ रहे हैं? ऐसे ये तो था आपका फंडामेंटल, इसको बोलते हैं आप कौन सा, इसको क्या बोलेंगे फर्स्ट ओवरटोन, प्रथम अधिस्वरक, ये कौन सा द्वितीयक अधिस्वरक, ऐसे इसका तृतीयक अधिस्वरक। तो कौन सा कैसे इनके बोलने के तरीके जो है ना, वो इसमें बहुत ध्यान से आपको प्रश्न पढ़ने चाहिए। अब कोई इश्यू नहीं है देखो कि सीओपी के अंदर आपको अगर फाइंड करने हैं, इसमें एक तो ध्यान रखना है कि आपको रटना कुछ नहीं है, आप जब भी क्वेश्चन आते हैं ना सीओपी के और ओपी के, इसकी फर्स्ट जो ना फंडामेंटल जो कंडीशन है, इसकी फंडामेंटल उसको अच्छे से समझ लो। उसके बाद ध्यान रखो कि इसमें कौन से टोन बनते हैं, ओड इवन बनते हैं या ओनली ओड बनते हैं, उस पर आपको कंसंट्रेशन रखना चाहिए। तो देखो इस सीओपी के अंदर अगर सीओपी को आप देखेंगे तो सीओपी में देखो यहां क्या बनता है और यहां क्या बनता है और कितने बनते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं बताओ, एंटी नोड। ये कौन सा बन गया यहां पर, नोड, और कितने हैं, वन वन। फर्स्ट वाले में यहां कितना वन, मान लो अगर मैं नोड की संख्या और एंटी नोड की आपको संख्या पूछता हूं ना, तो फर्स्ट में कितना वन और वन है, ये लो वन और वन। उसके बाद कुछ नहीं, बस एक एक बढ़ाना तो होता है, यानी इस वाले में कितना दो, ये भी दो, यहाँ कितने तीन और ये तीन, आगे कितने चार और ये चार, इस तरह से बन जाएंगे। परंतु इसमें आप चेक करेंगे ना तो जो इसके फ्री एंड होते हैं, ये फ्री एंड, यहाँ पे क्या बन गया आपका एंटी नोड, ऐसे यहाँ क्या बना बच्चों एंटी नोड, और ये क्या बन चुका है देखो नोड बन गया है। अब इसमें संख्या आप देखोगे तो इसमें नोड और इसके एंटी नोड, इस फर्स्ट वाले में देखो आप नोड कितने हैं सब, एक, एंटी नोड कितने हैं दो, बस। अब सब में क्या करते हैं, जैसे इसके ठीक आगे अपन बढ़ेंगे तो वन वन आपको ऐड करने हैं, कितने यहाँ पे दो तीन, ये चार, यहाँ कितना तीन, ये चार और कौन से पांच, इस तरह से इनकी संख्या डिसाइड की जाती है। तो रटना कुछ नहीं, रटना क्या है कि इसका फंडामेंटल किस तरह से बनता है, इसका फंडामेंटल कैसे बनता है, उसको ढंग समझ लो, उसके बाद कोई इश्यू नहीं है। अगर हम देखो इस वाले को मान लें फ्रीक्वेंसी कितनी एन मान लें, तो ये फ्रीक्वेंसी कितनी होगी थ्री एन, और ये फ्रीक्वेंसी बच्चों कितनी हुई फाइव एन। ऐसे इसकी फ्रीक्वेंसी को मान लेता हूं कितना मैं एन मान लूं, इसके एन होने बच्चों ये कितनी हुई टू एन, ये कितनी हो गई थ्री एन, और ये कितनी हुई फोर एन। तो अब कौन सी हार्मोनिक है वो अपन तय कैसे करते हैं और कौन सा ओवरटोन है वो तय कैसे करते हैं, दो शब्द इसमें बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर इसको अपन कहते हैं फर्स्ट हार्मोनिक, तो हार्मोनिक शब्द तभी आता है काम में कि आगे वाली फ्रीक्वेंसी जो फर्स्ट है उसकी कितनी गुना है, कितना मल्टीपल है उसका। जैसे आप देखो ये क्या है हमारे पास, ये था फर्स्ट फंडामेंटल टोन था, इसको अपन कहते हैं कौन सा, प्रथम अधिस्वरक। इस प्रथम अधिस्वरक में आवृत्ति जो है ना इसकी, इसकी तीन गुना है, इस, इसलिए इसको बोलते हैं थर्ड हार्मोनिक। पर बेटे ध्यान देना ये है क्या एक्चुअल में, ये है फर्स्ट ओवरटोन है, फर्स्ट ओवरटोन है, बट इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है वो इससे तीन गुना है, इसलिए इसको बोलते हैं तृतीय संनादी। ऐसे ये बन गया कौन सा, पांचवा संनादी। तो जो हार्मोनिक है वो तो कितनी फ्रीक्वेंसी है उससे अपन तय कर लेते हैं ये कौन सा है, फोर्थ हार्मोनिक है, पर ये कौन सा फंडामेंटल टोन है या क्या है उसके लिए अलग टर्म आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। अब सुनो, तो क्वेश्चन आपका था फर्स्ट वाला, उसमें कौन सी थी, सीओपी थी, और सीओपी में आपसे पूछा है कि थर्ड हार, थर्ड ओवरटोन, ध्यान दो अब, तीसरा ओवरटोन, ये तो कौन सा था बोलो साहब, जीरो वाला, ये फर्स्ट, ये सेकंड और थर्ड। और थर्ड में क्या है देखो आप, थर्ड में चार तो क्या बने इसमें नोड, और चार ही क्या बनेंगे एंटी नोड, चार नोड और चार एंटी नोड। तो आपका आंसर यहां से निकल जाएगा। ठीक है, अब देखो इसके आंसर में आते हैं अपन, तो चार तो इसमें क्या बनते हैं निस्पंद, और चार क्या बनते हैं इसमें प्रस्पंद। तो आंसर इसका सही कौन सा हो गया, फोर्थ। ओके, बढ़े आगे साहब। क्वेश्चन सेकंड, इसमें पूछा हमसे एक सौरमापी यानी कौन सा ट्यूनिंग फॉर्क, एक सौरमापी में सोनोमीटर, सॉरी एक सोनोमीटर में उत्पन्न ध्वनि की मूल आवृत्ति कितनी एन है, तो स्वरमापी तार की लंबाई को इसके मूल मान से घटा करके आधा कर दिया गया और टेंशन कितनी कर दी है चार गुना, तो इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होगी। तो आपको जानकारी होगी इसमें कि सोनोमीटर में जो फ्रीक्वेंसी होती है, जो सोनोमीटर में फ्रीक्वेंसी होती है उसका जो फॉर्मूला होता है n is equal to ये है P by two L into root T by small M. आपको जानकारी होगी सोनोमीटर में, मान लो कोई एक वायर है, इसको मैं यहां से, कोई वायर है, ये मास फुल वायर है, इसको अपन ने किसी पुली के थ्रू ऐसे बांध रखा है यहाँ पर, और फिर हमने कुछ मास यहाँ पे मान लो स्मॉल एम मास में यहाँ हैंग कर दूं, लटका दूं, उससे इसमें टेंशन कितना हो चुका, हम ओनली जितने पार्ट को यहाँ पे डिस्कस करते हैं उसमें टेंशन कितना एम जी हो गया, तो इसमें टेंशन भी है वो तो ये टी है, और इसको अपन ऐसे करते हैं, मैं इसको कैपिटल एम मान लेता हूं। देखो कैपिटल एम होने पे यहाँ टेंशन कितना हो जाएगा, ये वाला, ये है आपका एम इंटू जी। ओके, पर स्मॉल एम क्या है ध्यान देना कि जिस तार में हम यहाँ वेव जनरेट करने जा रहे हैं इस तार का इकाई लंबाई का द्रव्यमान है। कई बार हो सकता है कि यहाँ पे जो मास अपन लटका रहे हैं और यहाँ जो स्मॉल एम है इसमें कुछ कंफ्यूजन होता है, बिल्कुल ध्यान दो अच्छे से। इससे तो आप सिर्फ टी निकालेंगे, इसलिए टी को टी रहने दो आप, इसको आप डिस्टर्ब मत करो, ओनली यहां से आ जाओ। तो ये जो तार है ना इसकी इकाई लंबाई का मास कितना है वो है कितना स्मॉल एम। तो स्मॉल एक्चुअल में है देखो क्या ये है, देखो इसमें टोटल मास, इसका टोटल मास अपॉन इसकी लंबाई, मैं इसकी लंबाई को यहां से यहां तक को स्मॉल एल मान रहा हूं, ठीक है। अगर इसको ऐसे करोगे तो मास बोलो कितना है, वैसे ही मास है इसकी डेंसिटी रो इनटू क्या वॉल्यूम। अगर इस वायर का क्रॉस सेक्शन मान लो मोटाई इसकी है, उसका क्रॉस सेक्शन मान लो ए मान लो, तो वॉल्यूम कितना बेटे जी, रो इंटू कितना ए इंटू एल, और ये अपॉन एल, एल से एल कैंसिल। अच्छा जी, अब है रो इंटू ए, ए वैसे तार का क्या था, वो जो तार आप लगा रखी है ना उसका ये क्रॉस सेक्शन है। मान लो इसकी रेडियस मान लो मैं कह दूं स्मॉल are है, तो बेटे जी ए कितना हो गया पाई आर स्क्वायर। ओके, तो आप स्मॉल एम को चाहे तो इसका मास दे रखा हो, लेंथ दे रखा हो, उससे रिप्लेस करते हो, या इसको आप ओनली रो इंटू ए से रिप्लेस कर सकते हो, या फिर कितना rho into pi R square से रिप्लेस कर सकते हो। इसके कई फॉर्मूले बनते हैं और सब पे क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं और इंपॉर्टेंट भी है, ध्यान देना। अपने इस क्वेश्चन में तो कोई समस्या नहीं है, परंतु अगर मैं यहाँ इसको और पुट कर दूं चलो, तो हमारे पास एन की वैल्यू कितनी आई, P upon two L root T को मैं छेड़ता नहीं हूं, स्मॉल एम हमारे पास कितना देखो, यदि इस रूप में ले तो ठीक है, इसमें ले लो इसको रो इंटू कितना पाई आर स्क्वायर, तो ये आर का स्क्वायर है उसका रूट अपन लेंगे तो आर बाहर आ जाएगा ना, तो देखो ये बन गया P upon two L root of कितना टी बाई, और ये आर को अपन यहां से बाहर ले लें तो रो इंटू पाई। इस तरह के अनेक फॉर्मूले बन गए जिसमें जो भी इसमें वेरिएबल है उसको ढंग से आप पढ़ें अच्छे से और फिर इसकी फ्रीक्वेंसी फाइंड कर लें। इस क्वेश्चन के अंदर रखा देखो कि आपने लेंथ को कितना किया मूल मान से घटा करके हाफ, तो लेंथ एल डैश कितनी एल बाई टू और टेंशन कितना चार गुना कर दिया। तो इस क्वेश्चन विशेष के लिए लेंथ एल डैश बेटे जी कितना करा हम लोगों ने, ये है L by two, but tension कितनी है टी डैश इक्वल टू कौन सा फोर टी, तनाव हमने चार गुना कर दिया, लेंथ अपन ने कितनी करी हाफ करी। तो अब ओनली इस फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी की आपको टेंशन पे और लेंथ पे डिपेंडेंस देखनी है और इसमें कुछ ज्यादा काम नहीं करना। तो देखो आप एन प्रोपोर्शनल टू कितना देखो ये है रूट टी बाई एल, बस चाहूं तो मैं यहीं इसकी वैल्यू पुट कर दूं। अगर आपने टी को क्या रखा यहां पर फोर टी का रूट कितना दो आया और एल बाई टू चार ऊपर चला गया, तो एन डैश वैसे कितना हो रहा है मेरे हिसाब से चार गुना हो रहा है। देखो वन बाई टू के रूप में कर लें कोई समस्या नहीं है, पर एग्जाम में तो तुरंत आप इसी से मतलब ये डिपेंड कर रहा है किस पे, फिर अपन इसको कैसे बदला है उनको ढंग से पुट करो। यानी टी को आपने चार गुना किया तो दो बाहर आ गया, एल बाई टू किया टू पर चला गया, तो four into root T by L तो बचा ना। तो पहले के कंपेरेबल ये कितना हो चुका है बोलो, फोर गुना हो चुका है। ओके बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन थर्ड आओ। थर्ड में क्या है, एक बंद पाइप की मूल आवृत्ति 220 हर्ट्ज है, यदि वन बाई फोर्थ लंबाई तक जल भर दें तो पाइप में पहले अधिस्वरक की अब आवृत्ति क्या होगी। मैंने अभी आपको सिखाया था, मैं वापस बता दूं आपको, जब भी सीओपी और ओओपी के क्वेश्चन आते हैं ना, बिल्कुल घबराने का नहीं, आप पहले ओनली उसका फर्स्ट वाला किस प्रकार से है, उसकी क्या फ्रीक्वेंसी, उसको ढंग से सेट कर लो, बना लो। उसके बाद ये ध्यान रखो कि कौन से में ओड इवन दोनों बनते हैं और किस में ओनली ओड बनते हैं।
और जानते हैं सीओपी में ओनली कैसे ओड ही बनते हैं और ओओपी में है दोनों से उसको ओपन है उसमें दोनों बनते हैं, जिसमें दोनों एंड, देखो एक एंड ओपन है ना, वहां तो ओनली एक यानी ओड ही ओड बनते हैं, दोनों खुले हैं वहां दोनों ही बनते हैं, ओड भी है और इवन भी है। बस इस तरह से सेट कर लो उसको। चलो अब क्वेश्चन था आपका कौन सा, क्लोज पाइप का, उसकी मूल आवृत्ति यानी फंडामेंटल प्रथम उसका सन्नादि वो आपसे दे रखा है। तो फर्स्ट आप देखो तो उसकी फ्रीक्वेंसी कैसी और बाद में कैसी, ध्यान दें आप। मान लो ये था अपना सीओपी और इस सीओपी की फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कितनी है बच्चों, V by four L, और इसका दे रखा है वैल्यू हमारे को कितना, 220 हर्ट्ज, कितना 220 hertz, am I right? Okay. अब कह रहा है कि अगर इसकी वन बाई फोर्थ पार्ट में वाटर भर दें अपन, इसके वन बाई फोर पार्ट में, यदि इसकी लंबाई पहले पूरी कितनी एल थी, तो इसका वन बाई फोर्थ पार्ट, इसका ये वाला भाग जो है एल बाई फोर है, उसमें अपन ने पानी डाल दिया, तो शेष जहां पे एयर कॉलम बचा वो लेंथ कितनी रही, वो लेंथ आपको दिख रहा है साफ साफ कितना है मेरे प्यारे बच्चों, थ्री एल बाई फोर। अच्छा अब इससे अपन क्या बनाने जा रहे हैं, एक बात तो देखो पहले, अभी भी ये सीओपी है, ये बदली हुई लंबाई की सीओपी है, जिसकी लंबाई पहले से कुछ कम हो चुकी है, रिड्यूस हो चुकी है, कितनी, थ्री एल बाई फोर। बट आप इसमें क्या चाह रहे हो, अब हमें इस पाइप में पहले अधिस्वरक की अब आवृत्ति कितनी है, अब इसमें बनाना क्या अपने को, पहला अधिस्वरक, तो क्या होगा बताओ, पहले अधिस्वरक की आवृत्ति, ये तो कौन सा फंडामेंटल है, तो फर्स्ट इसका कौन सा, इसके आगे वाला ओड वाला, यानी कर दो यहाँ पे कितना, three V upon four L, पर एल मेरे प्यारे बच्चों है कितनी, एल है इसकी ये देखो थ्री एल बाई फोर। यहां देखें साहब, फोर से फोर कैंसिल, इससे ये कैंसिल, तो जो इसकी फ्रीक्वेंसी आई ना, ध्यान दें अच्छे से, जो इसकी फ्रीक्वेंसी आई उसको मैं एन डैश मान रहा हूं, और आप सोचो देखो अब यहां शेष पार्ट रहा कितना, V by L, V by L. और अपन जानते हैं कि प्रश्न हमसे क्या कह रहा है कि v upon four L का वैल्यू कितना 220 है, तो मैं यहीं से v upon L निकालता हूं, तो चार से मुझे गुणा करना पड़ेगा ना, तो कितना 800, कितना हुआ 400, ये 220 को 4 से गुणा करना है, तो v upon L का वैल्यू कितना हुआ देखो, ये हो गया 220 इंटू कितना 4, तो ये हो गया आपका 880 हर्ट्ज। तो आपका आंसर कौन सा, थर्ड हो गया। बहुत अच्छे सलीके से काम करना है, बिल्कुल घबराने की आवश्यकता नहीं है। ओके, तो क्वेश्चन थर्ड से अपन चलते हैं फिर फोर्थ।
फोर्थ में आओ, क्वेश्चन है एक अप्रगामी तरंग के लिए y का मान दे रखा है आपको 10 साइन दिस, तो पूछा कि एक निष्पन्द और उसके अगले प्रस्पंद के बीच की दूरी कितनी है। तो आप जानते हैं स्टैंडिंग वेव जो होती है उनमें दो कंसेक्यूटिव नोड के बीच डिस्टेंस, दो कंसेक्यूटिव एंटी नोड के बीच डिस्टेंस कितनी है आपकी लैम्डा बाई टू हुआ करती है, होता है ना। और जो एक नोड और एंटी नोड है उनके बीच जो क्रमागत एक के बाद जो एक आ रहे हैं उनके बीच का जो सेपरेशन है वो कितना होता है बच्चों, लैम्डा बाई फोर। इसका मतलब हमें पहले इसमें लैम्डा फाइंड करना पड़ेगा, बाकी अपन जानते हैं। यानी आपको जो आंसर है यहाँ पर डिस्टेंस आपको निकालनी किसके बीच में, नोड और एंटी नोड के बीच में, जो कि है कितनी लैम्डा बाई फोर। अगर ये लैम्डा आपको मिल जाए तो आपका आंसर वो आ जाए। बस इतना काम करना है आपको, लैम्डा फाइंड करना है। तो आओ, आपको दे रखा हिंट क्या है कि y is equal to है दस साइन दिस। तो आपने पढ़ा इसमें कि जो स्टैंडिंग वेव है उसकी जो इक्वेशन बनती है कितनी, y equal to two A, two A, और ये है साइन, ये टू ए के बराबर, देखो ये है किसके बराबर, ये टू ए, इसका मतलब उसका आयाम कितना है पांच, और किसमें मीटर में तो पांच मीटर है। अब ये पार्ट कौन सा है इसका, के एक्स, ये एक तरह से two pi by lambda into x के बराबर है ये वाला पार्ट, और ये कितना omega t, two pi f into t है। तो जस्ट इसको आपस में कंपेयर करने मात्र से आपको लेमडा मिल जाएगा। तो ध्यान दें, two pi by lambda is equal to हमारे पास है कितना, पाई अपॉन एटीन। अब ये टू पाई यहां पर पाई है, मैं कैसे करता हूं सॉल्व, देखो मैं तो ऐसे करता हूं कि यहां इसको टू से कर दो मल्टीप्लाई, टू से करो डिवाइड, ये टू पाई से टू पाई कट गया, आपका लेमडा कितना हो गया, ये अट्ठारह इंटू दो छत्तीस। हाँ तो बिल्कुल ठीक है, हमने यहाँ पे फाइंड किया। तो जैसा कि मैंने कहा था कि मेरा तरीका क्या था, मैंने टू पाई से टू पाई को यहाँ से कैंसिल कर दिया, तो लेमडा मेरे प्यारे बच्चों कितना हमारे पास है, अट्ठारह इंटू दो कितना, छत्तीस मीटर। पर आपको लेमडा थोड़ी पूछा है, आपसे पूछा क्या है, नोड, नोड और एंटी नोड के बीच का सेपरेशन, वो भी कौन सा, एक के बाद एक वाला, वो लेमडा बाई फोर, यानी कितना लिखो थर्टी सिक्स अपॉन फोर, तो आपका आंसर कितना हुआ नाइन मीटर। ओके, तो आपका आंसर कितना है प्यारे बच्चों, सेकंड। ठीक है, बिल्कुल सरल सा, कोई ज्यादा इसमें बर्डन नहीं है। अब बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका फाइव। ओके, तो क्वेश्चन जो फाइव है ये बहुत बेहतरीन प्रश्न है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, इसको ढंग से पढ़ें आप। क्वेश्चन है, दो मीटर लंबाई की एक मेटेलिक रॉड है और इसको हमने क्या मिडल से क्लैंप कर दिया। जैसे मान लो ये कोई हमारे पास एक रॉड है और इसको बीच से यहां से अपन ने क्या क्लैंप कर दिया, यहां से इसको अपन ने बांध दिया है। इसको यहां से बांधने का मतलब ये हुआ कि ये अब क्या हो गया, रिजिड एंड हो चुका है और इसके दोनों ये सिरे कैसे हैं, फ्री एंड हो गए। तो अगर मैं इसको मान लूं ए पॉइंट है, इसको मैं बी पॉइंट मान लूं, इसको सी मान लूं, तो प्यारे बच्चों ए जो है वो फ्री है, यहाँ पे अब एंटी नोड बनेगा, और सी भी कैसा फ्री है, यहाँ पर भी क्या एंटी नोड बनेगा, और बी को अपन ने क्लैंप कर दिया है, इसलिए यहाँ पे क्या बनेगा, नोड। इसलिए इसका जो स्ट्रक्चर बनेगा वेव का वो इस तरह से बन गया, यहाँ इस तरह से स्टैंडिंग वेव बनेगी। इस तरह से आप समझ सकते हो लॉन्गिट्यूडनल वेव बन रही है जहां पे कंप्रेशन और रेयरफिकेशन बनेंगे, बट आप उसको कंपेयर करने के लिए, स्टडी करने के लिए आप ऐसे बना सकते हो। और ऐसे करते ही अगर मान लो इसकी लंबाई आपको एल दे रखी है और ये लंबाई लैम्डा के टर्म में कितनी है, लैम्डा बाई टू, बोलो बोलो लैम्डा बाई टू है ना, ये ओनली हाफ ही तो वेव बन रही है ना, इसको मैं क्या करूं, एल बराबर लैम्डा बाई टू। इसका मतलब यहां से आप सोल्व करते हो तो लैम्डा हमारे पास कितना आ गया, टू एल आ गया। बात ये। अब सुनो, दो मीटर लंबी छड़ थी तो दो मीटर लंबी छड़ होने पर दो इंटू दो कितना हुआ, चार मीटर इसमें लेंथ की वेवलेंथ बन जाएगी। ये पहली लाइन का सारांश अपन ने समझ लिया। अब देखो क्या है, छड़ में लॉन्गिट्यूडनल वेव बन रहे हैं और मूल स्वर कितना उसका, मूल स्वर उसका कितना आठ सौ हर्ट्ज है। इसमें जो इसकी एन फ्रीक्वेंसी है ना, एन एन जो है वो कितनी है, आठ सौ हर्ट्ज, ठीक है। यदि छड़ के पदार्थ का घनत्व इतना है, आपको इस छड़ जो है, इस छड़ का डेंसिटी रो है वो दे दिया है, तो आपसे पूछा है कि इसका यंग प्रत्यास्थता गुणांक कितना है। अब ये दिया क्यों है, आपको इसकी डेंसिटी दे रखी है और फिर आपको इसका यंग मॉडुलस से पूछा जा रहा है। इनसे तो अपन क्या निकाल सकते हैं, इससे अपन निकाल सकते हैं कि जो वेव इससे बनती है वो किस स्पीड से प्रोपेगेट करती है। तो आप बताओ मुझे, पेज खाली कर ले अपन इसका देखो, तो जैसे इसकी स्पीड जो होती है, लॉन्गिट्यूडनल वेव की स्पीड जो होती है v, v बच्चों होती कितनी है, रूट वाई अपॉन रो। और वैसे जो आपके पास इंफॉर्मेशन है उसके आधार पर देखो हमारे पास इसमें फ्रीक्वेंसी भी है, हमारे पास लेमडा भी है, तो आप जानते हो v इक्वल टू क्या होता है, एन लेमडा भी तो होता है। हमारे पास इसमें एन भी है और लेमडा भी है, तो इसको भी पुट कर दो, देखो एन इंटू लेमडा। अब हमें पूछा क्या है, रो हमारे पास है, एन भी है, लेमडा भी है, रो आपसे पूछा है, कर दो इसका स्क्वायर। तो स्क्वायर करते ही हमारे पास देखो y की वैल्यू कितनी आएगी, ये हो जाएगी आपका n square lambda square into rho. तो स्क्वायर करते ही तो कैंसिल ही हो गया स्क्वायर में, इसको इसे मल्टीप्लाई कर दिया। अब एन कितना था, एन था 800, उसका स्क्वायर अपन करें तो चौसठ इंटू कितना, 10 की पावर हो गया आपका 4। लेमडा हमारे पास कितना था 4, इसका अपन करें स्क्वायर, ये 16 इंटू रो बच्चों कितना था देखें अपन, रो था हमारे पास 6 इंटू टेन की पावर 3, यह है 6 इंटू टेन की पावर 3। बस अब क्या बेसिक आपको थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी है, पावर चेक कर लो, पावर कितनी यहाँ पे 3 है, 4 7 हो गया, फिर उसको और मल्टीप्लाई करोगे। अब जो इसकी मैथमेटिक्स है ये आप खुद करेंगे और इसका आंसर है वो चेक कर लेंगे, और अच्छे से बिल्कुल प्रॉपर इसका आंसर मैंने चेक किया हुआ है, और ये आपका आंसर जो है वो 6.1 इंटू टेन की पावर 10 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर आ जाएगा। बिल्कुल उस तरीके से, कुछ भी अलग सी बात नहीं है। बात समझ ये थी इसमें कि जैसे इसको अपन यहां से क्लैंप करते हैं तो अब ये it is not free to oscillate, ये ऑसिलेट के फ्री नहीं है। फ्री कौन है यहाँ, जो फ्री होते हैं वहां क्या बनता है एंटीनोड, जो बिल्कुल आपने क्लैंप कर दिया वहां क्या बनेगा नोड। ठीक है, बढ़े आगे। यस, क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन 6 देखो भाई, एक ट्यूनिंग फॉर्क है, वापिस अच्छा सॉरी तरह है, एक ट्यूनिंग फॉर्क 50 सेंटीमीटर लंबे सोनोमीटर के तार के साथ, मैं सही बोला था पहले, 4 विस्पंद उत्पन्न करता है। यदि तार की लंबाई 1 सेंटीमीटर पर छोटी कर दें तब भी विस्पंदों की संख्या उतनी ही बनी रहती है, तो ट्यूनिंग फॉर्क की फ्रीक्वेंसी कितनी है? इस प्रकार के प्रश्न एग्जाम में काफी बार रिपीट हो रखे हैं। बहुत सरल से प्रश्न है, पर ऐसे ही प्रश्न NEET पूछता है। मेरी बात सुन रहे हो ना आप? मैं फिर कह रहा हूं, इस प्रकार के प्रश्न ही अक्सर NEET पूछता है, इसलिए इन पे ज्यादा अपने को ऐसे नहीं कि तो आलतू फालतू क्वेश्चन आ गया छोड़ दिया, फालतू के बड़े बड़े क्वेश्चन कर रहे हो। NEET में एक तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि मेरा लेवल कितना है, मुझे कितना पढ़ना चाहिए। क्वेश्चन आ रखे हैं बहुत आलतू फालतू, उसमें आप टाइम खराब कर रहे हो, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए आपको, है ना। ओके, तो क्वेश्चन में अपना आते हैं वापिस। एक ट्यूनिंग फोर्क है, उसकी लेंथ वो क्या कर रहा है, 50 सेंटीमीटर के सोनोमीटर के साथ 4 विस्पंद क्रिएट कर रहा है। मान लो अपने पास ये कोई एक सोनोमीटर सिस्टम था और हम इसके पास लेके आ रहे हैं किसको, ट्यूनिंग फोर्क को। तब इन दोनों के बीच जो विस्पंद फ्रीक्वेंसी कितनी, 4 विस्पंद की है। पता नहीं कि किसकी, इसकी फ्रीक्वेंसी अधिक है कि इसकी, ये तो पता है कि इनका डिफरेंस कितना 4 है।
दोनों को साथ कंपित करने पर हमें चार विस्पंद प्रति सेकंड सुनाई देते हैं। इतना तो क्लियर है। ओके, अब कह रहा है कि तार की लंबाई एक सेंटीमीटर अपन ने छोटी कर दी, तो आप जानते हैं इस तार की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो है कितनी, एन समानुपातिक कितनी, वन अपॉन एल है। अब देखो हमने एल को कम कर दिया तो एल के कम होने से फ्रीक्वेंसी बढ़ गई ना। पहले लेंथ कितनी थी फोर्टी, ये पचास सेंटीमीटर थी, एक कम करते फोर्टी नाइन सेंटीमीटर हो गई। तो ऐसे करने के पश्चात कह रहा है कि विस्पंदों की संख्या उतनी ही बनी रहती है, तो एल कम क्या, फ्रीक्वेंसी बढ़ गई। तो पहले भी चार विस्पंद सुन रहे थे, अब भी चार सुन रहे। इसका मतलब यह है कि अगर इसकी फ्रीक्वेंसी पहले थी ना, उससे पहले ये चार कम थी, और जैसे इसकी लंबाई अपन ने कम की तो इसकी लंबाई इतनी बढ़ गई कि इससे फिर वो चार और बढ़ गई, मतलब आठ बढ़ी। कुल मिला के उसमें परिवर्तन कितना आया, पहले चार तो बैलेंस किया, फिर चार और बढ़ गया। डिफरेंस पहले भी कितना था चार, अब भी कितना चार है। अब कैसे करें देखो, तो इसमें थोड़ा दिमाग हल्का लगाना है कि एन समानुपाती कितना वन अपॉन एल है। मैं इसको लिखूं ऐसे कि N two by N one बराबर कितना कर दूं, देखो L one by L two. ये पता है एल वन हमारे पास कितना था पचास सेंटीमीटर और एल टू कितना है साहब फोर्टी नाइन। बात सही। अब एन टू एन वन की बात है, डेफिनेट है कि ये रेशियो बड़ा है रेशियो छोटा है, तो जो, जो आपका डिफरेंस इस फ्रीक्वेंसी के लिए बड़ी फ्रीक्वेंसी थी कितनी थी वो, वो है एन प्लस चार, और ये कर दूं कौन सा एन माइनस चार। जो अनुपात बड़ा है उसकी तरफ का पोर्शन बड़ा होगा और जो छोटा उसकी तरफ वाला छोटा होगा। अब क्या करना है, अब तो सिर्फ इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है और क्रॉस मल्टीप्लाई करके आपको आंसर निकालना है। देखो अगर मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करूं, 50 इंटू एन कितना है, पचास एन माइनस कितना पचास इंटू चार, ये हो गया आपका 200 इज इक्वल टू, अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं इससे तो कितना 49 एन और प्लस कितना 49 इंटू फोर, ये हो गया आपका 196। बस अब अगर मैं इसको लाता हूं इस तरफ तो 40 50 एन और माइनस कितना 49 एन बचा ओनली कितना एन, और इसको आप क्या करें इसमें ऐड कर दो तो 200 प्लस कितना 196 कितना होगा 396। ये लो साहब, डाटा दे रखे होते हैं वो कैलकुलेशन इजी के लिए दिए होते हैं, अगर वो एग्जाम के लाइक प्रश्न है तो, अदरवाइज देखो अपन क्वेश्चन कैसे भी कॉम्प्लेक्स कर सकते हैं। ठीक है, तो आराम से क्वेश्चन कर लें, कोई समस्या नहीं है। क्वेश्चन बढ़ते हैं अपन आगे, क्वेश्चन नंबर सेवन। आओ साहब, क्वेश्चन सेवन है रिफ्लेक्शन ऑफ वेव का। तो ये कह रहा है एक रस्सी पर तरंग की विमान नीचे दिए गए चित्र में दिखाई गई है, तरंग की चाल कितनी है, v is equal to one centimetre per second है। यदि O एक मुक्त सिरा है तो t इक्वल टू तीन सेकंड पर तरंग की आकृति कैसी होगी। यानी ये कैसा है, मुक्त सिरा है, फ्री एंड है।
या इसको अपन कह सकते कौन सा रिजिड एंड। दो प्रकार के सिरे होते हैं, एक तो कौन सा फ्री, एक कौन सा रिजिड होता है। ओके, अब पूछा है कि तीन सेकंड पश्चात इसकी जो आकृति है ना, शेप किस प्रकार की होगी वो हमें बताना है। तो इसको अपन समझें। देखो यदि इसको अपन यही समझें तो ध्यान दें कि ये ओ पॉइंट है, ये पॉइंट कौन सा आपका ओ दिख रहा है, यहां से जो वेव जा रही है ना वो इस पॉइंट से रिफ्लेक्ट होगी। अब इसके लिए एक तो बेसिक आपको ये पता होना चाहिए कि फ्री से किस तरह से होता है रिफ्लेक्शन और रिजिड से कैसा होता है रिफ्लेक्शन। तो मैं पहले आपको वो एक पॉइंट है वो समझाऊं। देखो आपको वो बिल्कुल बेसिक सी बात है ना, वो ध्यान देना। मान लो ये कोई एक स्ट्रिंग थी और इसमें कोई वेव जा रही है, उसकी पल्स मैं यहां बना रहा हूं, मैं इस पल्स को तो नीचे बना रहा हूं ऐसे, ये पल्स इसमें जा रही है इस तरफ और ये पल्स इसमें जा रही है, और मान लो कि यहां ये वाला पॉइंट, इसको मैं कह दूं ये कौन सा फ्री एंड है, तो फ्री एंड है वो केवल और केवल क्या करता है, दिशा में परिवर्तन होता है। जैसे ही कोई पल्स फ्री एंड से रिफ्लेक्ट होती है तो आफ्टर रिफ्लेक्शन, चूंकि वेव को आना तो वापस बैक है ना, तो इसका काम सिर्फ और सिर्फ क्या करना होता है, इसके डायरेक्शन को रिवर्स करना होता है। तो डायरेक्शन रिवर्स का मतलब हो गया कि जस्ट आप इसी पल्स को इसी स्थान पर रखते हुए जस्ट इसको उल्टा कर दो ऐसे, यानी जाते समय इसका ये है ना पार्ट, तो आते समय जस्ट इसको मैं इस तरह से घुमाता हूं तो मेरे प्यारे बच्चों ये लौटते समय इस तरह से होते हुए आगे आएगा। परंतु अगर यही एंड कैसा रिजिड हो तो इसने दो काम करने हैं, एक तो दिशा रिवर्स करेगा, दूसरा साथ में पाई फेज डिफरेंस भी क्रिएट करता है। उसको इसमें शो करने के लिए जो पल्स से मान लो गई, सबसे पहला काम था कि इसने इसकी डायरेक्शन को रिवर्स किया, उसके जस्ट इसको उल्टा करना होता है बस, जो भी शेप है जिस प्रकार की भी है उसको जस्ट उल्टा कर दो। बात समझ आ गई। उसके बाद देखो आपने पाई फेज को इसमें शो करना होना, तो पाई फेज में शो करने के लिए पहले इसको जस्ट उल्टा किया, फिर उसको पलट दो आप, यानी ये इस तरह से बन गया कि आते समय, आते समय जो इसका ये कंडीशन होगा देखो वो इस तरह से बन जाएगा, ये यू बना देखो इस तरह से, फिर ये लौट कर आएगा। तो ध्यान देने वाली बात क्या थी कि रिफ्लेक्शन दो एंड से होता है, या तो फ्री से या फिर कौन सा रिजिड से। फ्री से हो रहा है डायरेक्शन रिवर्स, और जस्ट जिस प्रकार का पल्स है उसको पलट दो बस, और अगर रिजिड से है पलट भी दो और उलट भी दो, पलटना भी है और उसको उलटना भी है, उसको नीचे भी ले आना है, नीचे तो उसको ऊपर ले जाना है, ये कंडीशन आपको ध्यान देनी है। अब जो अपना क्वेश्चन है उसको देखो आप, अपने इस प्रश्न में इस प्रकार की देखो वेव दे रखी है आपको, और यहां डिस्टेंस दे रखी है आपको कितनी, एक सेंटीमीटर, और ये डिस्टेंस बच्चों है कितनी, दो सेंटीमीटर दे रखा है। इसकी स्पीड दे रखी है कितनी आपको, एक सेंटीमीटर पर सेकेंड, कोई समस्या नहीं है। पूछा तीन सेकंड बाद, तीन सेकंड बाद इसका वेव फॉर्म किस तरह से बनेगा। ठीक है भाई, आप बताओ मुझे तीन सेकंड बाद होगा क्या? तीन सेकंड पश्चात ये वाला पोर्शन यहां पहुंच गया। देखो इसका मतलब इतना भाग रिफ्लेक्ट हो चुका है। अगर मैं इसको समझूं आपके लिए तो देखो ये एक्चुअली इस तरह से बन गया। मैं कह रहा हूं वापिस, ये एक सेंटीमीटर, दो, दो कितना, तीन सेंटीमीटर, तो इसकी स्पीड कितनी है, एक सेंटीमीटर पर सेकंड। तो तीन सेकंड में ये वाला पोर्शन देखो, ये वाला पोर्शन यहां पहुंच चुका है, इसका मतलब इतना भाग हो चुका है वापिस रिफ्लेक्ट। तो यहां पे अब इंसिडेंट कौन सा हो रहा है उसको अगर मैं बनाऊं ना तो देखें वो ऐसा है और बाकी रिवर्स हो चुका है, पर ये एंड किस तरह का था, फ्री एंड। इसके फ्री एंड होने पर आप सोचो कि जो रिफ्लेक्टेड पार्ट है वो किस तरह से आया। मैंने कहा था जो रिफ्लेक्ट था तो ऐसे से, पर उलट हो चुका है, इसका मतलब वो जस्ट इसी पे वापस आ चुका है। तो ये लो साहब, वो इसी पर है, वो जस्ट इस पर ही है। इसको हम कहते हैं सेम फेज का सुपर इंपोज। ये एक तरह से संपोषी व्यतिकरण के अनुसार है, जिसमें आपको दे रखा था कि इसका एम्पलीट्यूड यहां पर एक सेंटीमीटर है, दोनों ही कितने कितने के हैं, एक सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर के हैं, तो रिजल्टेंट क्या बनेगा, और उसको आप देखोगे तो देखो रिजल्टेंट में इन सबको अपन ऐड कर देंगे तो यहां पर एक सेंटीमीटर दोनों का एक एक कितना, दो हो गया, येलो साहब, तो इसकी रिजल्टेंट वेव क्या बनेगी, ये। अब ये इसका रिफ्लेक्टेड वेव फॉर्म है। ये ध्यान रखना पूरी बात पहले किस तरह से इसका रिफ्लेक्शन हो रहा है, उसके बाद इसको आप समझोगे ना तो आपका सही से आंसर आ जाएगा। अब आप ऑप्शन पे आओ और चेक करो, जीरो, वन सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर, एक में है, देखो ये वाला इसका आंसर हो गया। अगर इसमें ये क्वेश्चन होता ना कि अगर इसका हो रहा है कहां से है, रिजिड से हो रहा है, तो मेरे प्यारे बच्चों रिजिड से होने पर जो इसका आने वाला पार्ट है ना, वो जो आने वाला पार्ट होगा वो कैसे होगा, वो ऐसे होता देखो यूं। अगर क्योंकि उसको पहले पलटना भी था उलटना भी था, अब अगर पहला और जो रिफ्लेक्शन के बाद आ रहा है उसको आप देखोगे दोनों कैसे हैं, अपोजिट फेज में हैं, दोनों के बीच पाई कलांतर है और विनाशी व्यतिकरण होगा, और विनाशी व्यतिकरण होने पर उसका रिजल्टेंट, इसका ये वाला पोर्शन इससे कैंसिल, ये इससे बैलेंस, सारे के सारे तो एक मोटी रस्सी के रूप में आप इसको शो करेंगे, यानी ये फर्स्ट आंसर आता।
इसलिए हम कह रहे हैं कि CLC आपको ये 45 क्वेश्चन ही प्रोवाइड नहीं कर रही है, इन 45 क्वेश्चन के साथ साथ आपको वो थ्योरी भी दी जा रही है जो कि आपकी अपेक्षा है, उस पर बिल्कुल CLC हर कदम पे आपके साथ खड़ी है। ओके, तो क्वेश्चन 7 आपका कंप्लीट है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन 8 पे। आइए, क्वेश्चन 8 कह रहा है कि 6 केजी की 12 मीटर लंबी एक समान रस्सी के मुक्त सिरे से एक 2 किलोग्राम का द्रव्यमान लटका हुआ है और 0.06 मीटर तरंग दैर्ध्य का एक अनुप्रस्थ स्पंद रस्सी के नीचे वाले सिरे पर उत्पन्न होता है। जब ये स्पंद ऊपरी सिरे पे पहुंचता है तो उसकी लैम्डा अब कितनी होगी? यानी आपने इसके फ्री एंड पे कोई पल्स जनरेट करी जो भी बनाई, उसकी लैम्डा आपको दे रखी है और वो लैम्डा है कितनी बच्चों, 0.06 मीटर आपको दे रखी है। बात सही है। पर ये पल्स यहां से होते हुए जो ऊपर पहुंचती है, इस बिंदु पे आते आते, यहां पे आते आते उस पल्स का लैम्डा डैश कितना है वो आपसे पूछा जा रहा है। अब ऐसा क्या हो गया कि यहां से यहां आने पर आप देखो ये रस्सी भी कैसी मास फुल है और यहां भी मास है, ये कितना है 2 केजी, तो यहां पे इस जस्ट फ्री एंड पे जो टेंशन फोर्स है वो तो कितनी है 2 जी, परंतु इसका मास आपको दे रखा कितना 6 केजी, इसके 6 होने पे इसका टोटल मास कितना 6 और 2 कितना 8, तो इसके टॉप वाले पॉइंट पे जो यहाँ पे लग रहा है वो है बच्चों 8 जी टेंशन है। और टेंशन बदलने से क्या हो रहा है, यहाँ इसका लैम्डा बदलेगा। ओके, तो इस रस्सी में जो वेव उत्पन्न होती है उसकी अपन पढ़ते हैं फ्रीक्वेंसी, तो अपन जानते हैं n इक्वल टू कितना p अपॉन टू एल और रूट टी बाई एम होता है। और हम यहाँ पे चेंज कर किस में रहे हैं, टी में कर रहे हैं। ओके, पर आपको पूछा किस में है, पूछा हमसे है वेवलेंथ का रिलेशन। तो समझो अपन जानते हैं v इज इक्वल टू होता है n लैम्डा होता है ना। और जब कोई वेव एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है, जाती है, जब उसका रिफ्रैक्शन होता है, अपवर्तन होता है, तो बहुत प्यारा प्रश्न आता है कि वेव की ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी है जिसमें कोई बदलाव नहीं होता, और वो है मेरे प्यारे बच्चों फ्रीक्वेंसी, ये कांस्टेंट है। इसका मतलब v समानुपातिक कैसा लैम्डा है, या n जो n की वैल्यू पर पुट करेंगे तो उस तरह से भी इसको आप चेक कर सकते हो। बात सही है ना। तो देखें इसमें अभी पर आपसे पूछा क्या बच्चों, लैम्डा की बात पूछी थी ना, तो अपन इसमें आगे पहुंचने के बजाय मैं इसमें ऐसे करता हूं कि ओनली वेलोसिटी का ही सीधा अपन निकाले रिलेशन। तो इसमें जो ट्रांसवर्स वेव यहाँ पे मूव करती है ना, उसकी वेलोसिटी कितनी होती है, v इज इक्वल टू आपने पढ़ा है कितना, रूट टी बाई एम या म्यू, इकाई लंबाई का द्रव्यमान। और v is equal to मेरे प्यारे बच्चों होता क्या है, n इंटू लैम्डा। छोटे रूप में आप इतना ही काम में ले लो, बहुत सही रहेगा, ठीक है। अब म्यू तो इस रस्सी का था, इकाई लंबाई का मास, वो तो कांस्टेंट है, एन भी कैसा है, कांस्टेंट। तो इस फॉर्मूले से आपको क्या लग रहा है कि लैम्डा प्रोपोर्शनल टू कितना बच्चों, टी आ गया। देखो लैम्डा प्रोपोर्शनल टू टी, अब तो खेल खत्म, अब तो कुछ है ही नहीं। अब पूछा है कि इस फ्री वाले पे कितनी इसकी वेवलेंथ होगी, तो आसानी से कर सकते हो ना। अब तो अपन देखो सीधे कर दें इसमें कि lambda sum of the root T है, तो इसको अपन ऐसे लिखें, देखो lambda dash upon lambda is equal to root T dash upon कितना टी। कई बच्चों को ऐसे लिखना नहीं आता, यहाँ बड़ी समस्या होती है कि ऐसे क्यों कर दिया, सिखाऊंगा इसको देखो। तो यहां वापिस आइए रूट टी, तो टी डैश मतलब यहाँ पे टॉप पे कितना देखो एट जी अपॉन नीचे कितना था टू जी, उड़ाओ इसको, तो ये जी से जी कैंसिल, ये हो गया फोर, रूट ऑफ फोर कितना दो, तो लैम्डा डैश कितनी होगी टू लैम्डा हो गई। तो लैम्डा पहले कितनी थी पॉइंट जीरो सिक्स, इसका डबल तो कितना हुआ point one two, point one two, yellow साहब इसका राइट आंसर। और इस पे क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसलिए गलती ना करें, इसको अच्छे से ढंग से याद कर लें। और इस प्रकार की और भी कोई क्वेश्चन आपको मिले ना, उनको गलती से छोड़ना नहीं है, कभी छोड़ना नहीं है। ऐसे कम से कम दो या तीन क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना आप, ठीक है। पढ़ते हैं क्वेश्चन नाइन पे। क्वेश्चन नाइन क्या करा देखो कि दो तरंगों के समीकरण निम्न है, तो पूछा है कि इससे जो इनका सुपर इंपोज होगा उससे कौन सी घटना। पहली बात देखो कि दो जो अपने पास वेव है, इसकी ओमेगा और इसकी ओमेगा बराबर है क्या, नहीं है, पर रफली बराबर है। और रफली बराबर होना किसकी आवश्यक शर्त होती है, विस्पंद घटना की होती है। और विस्पंद घटना में आप देखो इसकी फ्रीक्वेंसी और इसकी फ्रीक्वेंसी पर निकालेंगे तो इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी आएगी। वैसे देखो ये ओमेगा टर्म में है तो टू पाई वाला इसमें थोड़ा सा इफेक्ट होता है, तो अगर इसकी फ्रीक्वेंसी निकालें, बीट निकालनी हो तो इसका सीधा अंतर करके उसको आधा कर दिया करो तुरंत बिना किसी कैलकुलेशन के। फिर बता रहा हूं, अगर ये किसके टर्म में है, ओमेगा टर्म में, ये भी कौन सा ओमेगा टर्म में है, दोनों अगर एंगुलर वेलोसिटी के टर्म में है तो सीधे आप इसमें से पहले घटा दो इसको, तो 404 में से आप घटाओ कितना 400, कितना बचा 4, उसका हाफ कर दो 2, ये इसकी क्या विस्पंद आवृत्ति है।
मेरे हिसाब से समझ गया आप, ठीक है, यहाँ तो कोई समस्या नहीं है। विस्पंद आवृत्ति कितनी होगी, दो हर्ट्ज हो गई। अब पूछा हमसे क्या है, इसमें कुछ और लिखा है कि इसकी अधिकतम और न्यूनतम तीव्रता का अनुपात कितना है, वो भी आपको चेक करना है, कोई समस्या नहीं है। तो आप देखिए इस वाले का ये तो है आयाम फोर, इसका आयाम कितना थ्री। तो जब आप पढ़ते हैं इंटरफेरेंस और वहां आप निकालते हो इनका मैक्सिमम और कौन सा मिनिमम का रेशियो, तो आपको जानकारी है आई मैक्सिमम अपॉन कौन सा आई मिनिमम, वो है कितना ए फर्स्ट का एम्पलीट्यूड प्लस कौन सा बी इसका स्क्वायर, या A one plus A two का स्क्वायर अपॉन कितना, मान लो ए मैं इसको बी मान रखूंगा तो माइनस कितना बी का स्क्वायर, ये तो करते हैं। तो ए कितना देखो फोर प्लस थ्री कितना सेवन, फोर माइनस थ्री कितना वन, तो सेवन का स्क्वायर कितना फोर्टी नाइन अपॉन वन। इसका मतलब इस प्रश्न में कितने विस्पंद बने, दो। मैक्सिमम और जो मिनिमम की फ्रीक्वेंसी जो आपकी बनी इसमें इंटेंसिटी, उसका रेशियो कितना आया फोर्टी नाइन रेशियो वन। तो आपका आंसर कौन सा देखो आया सेकंड, कि विस्पंद आवृत्ति कितनी दो हर्ट्ज है और इसमें मैक्सिमम और जो मिनिमम है उनका रेशियो कितना है इंटेंसिटी का फोर्टी नाइन रेशियो वन। बिल्कुल ठीक है, आराम से कर सकते हो क्वेश्चन को। आइए साहब क्वेश्चन नंबर टेन, ये क्वेश्चन है दो स्वरित्रों ए और बी की आवृत्तियां किसी अन्य सी की तुलना में क्रम से तीन परसेंट ज्यादा और दो परसेंट कैसी कम है। ए बी और दो ए और बी हमारे पास स्वरित्र हैं और ए कौन सा सी है, तो चलो मैं ऐसे बना लूं ए, ये बी और ये सी। जब ए और बी एक साथ बजाए जाते हैं, चलो इसमें ऐसे कह रहा है कि तीन परसेंट दो परसेंट और बी सी को कैसे मान रहे हैं, तो सी को मैं सौ मान लेता हूं। देखो सी को मान लू मैं कितना सौ। अब ये कह रहा है कि जो ए की फ्रीक्वेंसी वो कितनी, इससे तीन परसेंट ज्यादा, इसका मतलब कर दूं कितना एक सौ तीन, और बी कितना है, बी है इससे दो परसेंट कम, तो इसका दो कितना हुआ, दो परसेंट तो दो ही हो गया, घटाओ उसको सौ में से दो घटा दो कितना हुआ नाइनटी एट। ये लो साहब। अब कह रहा है जब ए और बी को एक साथ बजाए जाते हैं तो प्रति सेकंड पांच, ए और बी को अपन साथ बजाएंगे तो इनका डिफरेंस कितना, बिल्कुल बी कितना पांच, ठीक बात है, बिल्कुल सही है, पांच ही बन रहे हैं। तो ए की कितनी फ्रीक्वेंसी है एक सौ तीन, एक सौ तीन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़ो आगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन, क्वेश्चन कह रहा है एक दिए गए स्वरित्र के साथ सोनोमीटर का तार अनुनादित किया जाता है तो तार के दो सेतुओं के बीच अप्रगामी तरंग के पांच प्रस्पंद उस स्थिति में प्राप्त होते हैं जबकि तार पर 9 केजी का वेट लटका रहा हुआ है। जब इस द्रव्यमान को कैपिटल एम से रिप्लेस कर देते हैं तो उसी स्वरित्र के साथ पुनः सेतुओं के बीच की उतनी दूरी पर तीन प्रस्पंद उत्पन्न करने के लिए रेजोनेंस होता है, तो एम का मान कितना है? देखो भाई, क्वेश्चन ये इस तरह से है कि जो सोनोमीटर है उस सोनोमीटर में दो आपको दे रखे हैं प्रयोग, उन दो प्रयोगों में लंबाई कांस्टेंट रखी जा रही है और जो पहला भाग था बच्चों, इस पहले भाग में यहां पे कितना था 9 केजी, यहां जो वेट लग, लग, है वो कितना 9 केजी, और फिर 9 को हटा के यहां लगा दिया है एम। और ऐसे करने से देखो पहले इसमें क्या था, पहले इसमें कितने बने थे 5 प्रस्पंद, और एम के साथ कितने बन रहे बच्चों 3 प्रस्पंद। आओ वापिस देखो, यहां तो कितने बने 5, एक प्रस्पंद, 2 3 4 5, जितने बनते हैं ना प्रस्पंद उतने ही सेगमेंट में उतने ही खंडों में इसका होता है ऑसिलेशन। और दूसरे वाले में कितने बना रखे हैं 3, 3 ही बने इसमें प्रस्पंद, 1 2 और 3। इसका मतलब इस वाले में P कितना 5 है और इसमें P कितना है मेरे प्यारे बच्चों 3। तो P1 तो 5 मान लो, P2 कितना आप 3 मान लो, और टेंशन हो गया। बाकी हमने किसी प्रकार का कोई चेंज किया नहीं है, तो कोई चेंज किया नहीं है तो बस अब इसी बेस पे इसको आप सॉल्व कर दो। तो आ जाओ, अभी हम पीछे पढ़ के आए थे कि जो इसकी फ्रीक्वेंसी है बच्चों वो n बराबर क्या थी, p बाई टू एल और रूट टी बाई एम। हमने क्या बदला, सिर्फ यहां बदलाव किसमें, p में और t में है, बाकी सब कैसे हैं, कांस्टेंट है, उसी फ्रीक्वेंसी के साथ हो रहा रेजोनेंट। इसका मतलब n भी उतना ही है, तो इसका मतलब p रूट टी बराबर कैसा कांस्टेंट है, जिसको अपन बोलते हैं मेल्डी का नियम। ओके, तो इससे अपन देखें तो p रूट टी बराबर कैसा हुआ, कांस्टेंट। या p लिखो वन अपॉन रूट टी के समानुपाती, कोई दिक्कत नहीं है। तो फर्स्ट वाले में कितना देखो, फर्स्ट आप फर्स्ट वाले में पांच रूट नाइन बराबर कितना कर दो, यहां पर देखो तीन, और ये रूट कितना एम, बस।
कोई इश्यू नहीं है। अब इसका स्क्वायर करो, देखो क्या लिखो इसको, 25 इंटू कितना 9 इज इक्वल टू 3 का स्क्वायर कितना 9, और ये लो एम, 9 से 9 कैंसिल, तो एम कितना आया 25 केजी। तो आपका आंसर कितना है प्यारे बच्चों, 25 केजी। हो गया आराम से। बस प्रश्न को ढंग से देखो, फिजिक्स में दिक्कत ये होती है आप अच्छे से अगर प्रश्न को पढ़ नहीं पाते हैं ना, जैसे बॉस कहा करते हैं हमेशा, यदि आपको फिजिक्स में पढ़ना नहीं आता तो फिर क्वेश्चन कैसे करोगे। तो पहले पढ़ना सीखना पड़ा, अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, क्या दिया गया है, क्या उसमें अपने को फाइंड करना है, फिर जो सिस्टम ऑफ यूनिट्स किस प्रकार के हैं, कहीं सीजीएस और एमकेएस का मिक्स तो नहीं है, क्योंकि हम लोग जानते हैं फिजिक्स में मोस्टली जो क्वेश्चन है वो आपके एसआई सिस्टम में ही सॉल्व होते हैं, और केमिस्ट्री में किससे होता है, सीजीएस से होता है। ओके, तो अपन बढ़ते हैं क्वेश्चन 12 में। आओ साहब, क्वेश्चन ये कह रहा है कि दो तार एक सोनोमीटर में कसे हुए हैं, दो तार कस दिए, उनका तनाव इतना है, लंबाई इतनी है, एंड तनाव का अनुपात दे दिया अपने को कौन सा, T one by T two, फिर लंबाई है इसमें ratio L one by L two भी दे दिया, और व्यास का अनुपात मतलब रेडियस का रेशियो भी आपको दे दिया R one by R two, फिर दे दिया आपको डेंसिटी कितनी, rho one by rho two भी दे दी। इस अवस्था में हाई फ्रीक्वेंसी अपने पास ये है, तो विस्पंद कितने बनेंगे, तो विस्पंद तो तभी आप ज्ञात कर पाओगे ना जब आपको दूसरी फ्रीक्वेंसी मिल जाए। तो पहला हमारा लक्ष्य होगा इसमें दूसरी फ्रीक्वेंसी निकालना। तो सोनोमीटर में जो फ्रीक्वेंसी है उसको अपन देखें तो वो डिपेंड करती किस तरह से है उसको देखें। तो आओ साहब, तो अपन पढ़ते हैं उसमें n बराबर P by two L root T upon, इसमें डेंसिटी भी है रेडियस भी है, तो मैंने अभी कुछ देर पहले इसको आपको सिखाया था P upon two L R और रूट टी अपॉन कितना रो, और एरिया को हमने लिखा था पाई आर स्क्वायर से, तो पाई एक और यहां थी बस। तो अब ये डिपेंड किस किस पे करे, देखो लेंथ भी है, रेडियस भी है, टेंशन भी है, डेंसिटी भी है। इससे हम लोगों को पहले अनुपात निकालना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कौन सा अधिक और कौन सा कम है। आओ तो जैसे मैं लिखूं इसमें देखो N one by N two बराबर, सीधा इसको करूं तो P और 2 और पाई तो कांस्टेंट है, यहां पर P 2 और पाई तो है कांस्टेंट, बाकी सब की वैल्यू आपको बदलनी है। मुझे इसको N one by N two करना है, तो यहाँ एक तो आया कौन सा L two by L one, तो लेंथ की रेशियो जो है L two by L one कितना है देखो, ये है 35 अपॉन कितना 36, उल्टा लिख दिया मैंने। और रेडियस का भी है हमारे पास रेशियो कितना 4 रेशियो 1, इसको भी उल्टा लिख दूं तो कितना हो गया 4 1 1 4, तो ये हो गया आपका 1 रेशियो 4।
इंटू फिर रूट में है और टी तो उसी सेंस में है, तो T one by T two. तनाव हमारे पास क्या था आठ अनुपात एक, ये लो बेटे जी आठ एक इंटू रो वापिस रिवर्स में है तो डेंसिटी क्या थी वन रेशियो टू, तो टू रेशियो वन, ये लो टू रेशियो वन, बस अपना काम हो गया। यहां वन बाई टू कैसे लिखना है मैं इसको अभी आपको बताने वाला हूं। ये फास्ट देखो, ऐसे क्वेश्चन निश्चित रूप से एक या दो या तीन आएंगे NEET में, और यहां पे इस तरह से कन्वर्ट करना भी आपको फास्टली आना चाहिए, तभी आप समय बचा पाएंगे और केमिस्ट्री में या जूलॉजी में या बॉटनी में आप उसको लगा पाओगे। अब देखो इसमें एट और दो का करें आप मल्टीप्लाई, कितना हुआ सिक्सटीन का रूट कितना फोर, फोर से फोर कैंसिल, फोर से फोर कैंसिल। अब हमारे पास देखो रेशियो कितना आया कि N one upon N two का वैल्यू आ चुका है थर्टी फाइव अपॉन कितना थर्टी सिक्स। तो अब यहां से आप क्वेश्चन को सॉल्व करना सिक्स कर सकते हो। हमारे पास ये है N one by N two is equal to है थर्टी फाइव अपॉन कितना थर्टी सिक्स। इसका मतलब देखो एन टू का रेशियो बड़ा है, एन वन का रेशियो छोटा है, तो ये फ्रीक्वेंसी कैसी है आपको दे रखा है कि बड़ी फ्रीक्वेंसी की थी तीन सौ साठ, एन टू का मान आपको मिल चुका है तीन सौ साठ, पर एन वन आपको नहीं मिला है। इसलिए अब मैं इसको और इसके साथ यहां पे चेक करता हूं, तो ध्यान दो थर्टी सिक्स को उड़ाऊं इससे, तो यहां कितना हुआ ये दस, इसको इसे कर दो मल्टीप्लाई, पैंतीस इंटू दस कितना हुआ ये एन वन हमारे पास फ्रीक्वेंसी आई तीन सौ पचास हर्ट्ज। अब ये तीन सौ पचास और वो कितना तीन सौ साठ, एक साथ इनको अपन करें कंपित, तो आवृत्तियों का अंतर ही क्या विस्पंद आवृत्ति है दस हो गया इसका, तो आपका आंसर कितना आ गया फोर्थ। ओके, बढ़िया क्वेश्चन में नेक्स्ट में क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक अनुप्रस्थ तरंग डोरी अक्ष अक्ष की धनात्मक दिशा में दस सेंटीमीटर पर सेकंड चाल से संचालित हो रही है। तरंग जा किस तरफ रही है पॉजिटिव अक्ष में, इस तरफ वेव जा रही है। तरंग की तरंग दैर्ध्य पॉइंट पांच मीटर है, इसका लेमडा आपको दे दिया पॉइंट पांच मीटर, और इसका आयाम ए वो है कितना दस सेंटीमीटर। एक निश्चित समय टी पर तरंग का चित्रण चित्र अनुसार है, तो पांच सेंटीमीटर विस्थापन पर बिंदु P का वेग कितना है, यानी आपको किसी अक्ष पर विस्थापन पर वेग पूछा गया है। तो एक तरंग गति कर रही है, उसका वेग आपसे पूछा है, तो नो डाउट यहां वेग तो आप निकालेंगे ओमेगा रूट ऑफ कितना A square minus X square, कोई समस्या नहीं है। अब हमारे पास इसमें आयाम भी है, हमारे पास इसमें एक्स भी है, पर क्या नहीं है ओमेगा नहीं है, ये हमें फाइंड करना पड़ेगा। और चलो इसको मैं यहां पर पहले एक बार थोड़ा सा सॉल्व कर लूं। तो टू पाई एन और ये A square minus X square. अब एन आपको चाहिए और एन के लिए आपको इसमें क्या दे रखा है कि 10 सेंटीमीटर पर सेकंड चाल से संचित हो रही है, लेमडा भी अपने पास है, तो हमारे पास इसकी वेलोसिटी भी है, इसका लेमडा भी है, तो अपन जानते हैं v is equal to कौन सा, एन लेमडा, सही है। तो इससे अपन निकालते हैं एन, तो v upon lambda, तो देखो टू पाई ये v by lambda और ये लिख दूं यहां पर कौन सा, A square minus X square. Okay, अब अपना काम रेडी है। अब पधारो आप, और भी कई बातें इसमें सीखने वाली हैं, उसको भी बताऊंगा, पहले इसका ओनली मैं वैल्यू निकाल लेता हूं। तो सुनो, ये तो two pi into V, V हमारे पास क्या था, मैं इसको पूरे को अभी सीजीएस में सॉल्व कर रहा हूं और फिर इसको अपन एमकेएस में कन्वर्ट कर लेंगे, क्योंकि मोस्ट ऑफ डाटा कैसे आपके पांच सेंटीमीटर या दस सेंटीमीटर सीजीएस में ही है, तो पूरा पहले सॉल्व कर लो। अपन निकाल रहे हैं वेलोसिटी किसकी, पार्टिकल मोशन की, तो उसमें अपन देख रहे हैं इससे, तो two pi into V, V हमारे पास था बच्चों कितना, वी था हमारे पास कितना दस, और लेमडा कितना था भाई पॉइंट पांच मीटर, पॉइंट पांच मीटर यानी कौन सा पचास सेंटीमीटर, ये लो पचास सेंटीमीटर। ध्यान बहुत रखना होता है किसका, सिस्टम ऑफ यूनिट्स का। A square minus X square, आयाम कितना था भाई इसका दस का मतलब सौ हो गया, माइनस कितना देखो पांच सेंटीमीटर बोले तो पच्चीस, तो ये हो गया सेवेंटी फाइव। बोलो इसको इससे उड़ा दूं तो टू पाई अपॉन फाइव, देखो भाई टू पाई अपॉन फाइव सही है। अब यहां कितना रूट सेवेंटी फाइव यानी पच्चीस गुणा तीन, पच्चीस का रूट कितना पांच, उसको मैं बाहर ले लूं तो एक तरह से हमारे पास वैल्यू है पांच रूट तीन, तो ये इससे कर दूं यहां पर कैंसिल, तो दो पाई रूट तीन, दो पाई रूट तीन सेंटीमीटर पर सेकेंड, सेंटीमीटर पर सेकेंड यहाँ पे पार्टिकल की स्पीड आ गई। अब इसको हमने करा किसमें है, सीजीएस में, तो अब बदलना इसको मुझे मान लो किसमें, एसआई सिस्टम में है, एमकेएस में, तो सौ से भाग देना पड़ेगा, तो सौ से भाग दूंगा तो मेरे पास देखो आंसर कितना आया, ध्यान दे लो भाई, ये है two pi root three upon कितना सौ, उड़ाओ इसको टू से कितना पचास, तो पाई रूट थ्री ये है पाई रूट थ्री अपॉन पचास, इतना मीटर पर सेकेंड इसकी स्पीड है। पर अब इसमें बहुत बड़ी बात यह है कि इसको किसमें रिप्रेजेंट कर रखा है, वेक्टर फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रखा है। तो यहां एक बात जो क्वेश्चंस के लिए बहुत ज्यादा मायने रखती, इंपॉर्टेंट है, उसको हमें देखना है और उसको सीखें आप। देखो, जैसे आपने फॉर्मेशन ऑफ वेव पढ़ा, वेव की डेफिनेशन पढ़ी आपने, तो जब हम कोई पत्थर शांत पानी में ड्रॉप करते हैं तो सबसे पहले जहां पे आपने पत्थर को डाला है, ड्रॉप किया है, वो पानी जो है वो सबसे पहले नीचे मूव करता है। उसके बाद आप लगातार मान लो कि पत्थर डालते जाएंगे, फिर एक ग्रुप ऑफ डिस्टर्बेंस बनेगा और वो एक टाइम डिफरेंस के बाद फ्लो करेगा। और जो फ्लो करता हुआ आपको जो दिख रहा है, जहां मीडियम फ्लो नहीं करता है, उसी को अपन वेव कहते हैं। उस वेव में किस तरह से होते हैं पार्टिकल्स के ऑसिलेशन, उनकी डायरेक्शन, वो इसमें बहुत महत्वपूर्ण रखती है। तो मैंने आपको एक हिंट दिया कि मान लो कोई रस्सी है या कोई मान लो एक सरफेस है, सबसे पहले आपने यहाँ पत्थर डाला तो पहले सबसे पहले इसका पार्ट नीचे गया, ये पार्ट नीचे गया ऐसे, तो नीचे पार्ट ऐसे वाला भाग गया। बस इसमें ये दो भाग है, एक तो इतना भाग और एक जो इसके बाद वाला पार्ट है, देखो इसके आगे वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, इस वाले पार्ट में और इसमें अगर वेव इस तरफ मूव कर रही है तो किस तरह से पार्टिकल्स ऑसिलेट करते हैं, ऊपर गए नीचे गए, वो ढंग से अगर आप कर लेते हो ना तो कोई समस्या नहीं होती। मैं इसके दो पार्ट बता दूं आपको, ए और बी, इनको ढंग से आप याद कर लो। मान लो वेव हमारे पास इस तरह की है, ये दोनों में एक साथ ले रहा हूं, ये वेव है और इस तरह मूव कर रही है, ये वाली इस तरह मूव कर रही है, ध्यान देना, दोनों आपको आनी चाहिए। एक प्लस अक्ष में जा रही है, एक कौन सी माइनस अक्ष, जा कैसे रही है उसकी दिशा भी आप पता लगा सकते हो। तो अगर मान लो वेव जा रही है इस तरफ, मैंने कहा ये वाला पोर्शन देखो, ये पत्थर यहाँ पे गिराया तो ये पार्ट नीचे जा रहा है, तो ये पूरा भाग है ना, ये वाला पूरा भाग, ये पूरा भाग इस तरह से नीचे जाते हुए पार्टिकल्स की मोशन को शो करता है। और जो आगे वाला पोर्शन है ये हमेशा कैसा ऊपर की तरफ आते हुए आपको दिशा के रूप में दर्शाता है। अब इस तरफ मूव कर रहा है और ये वाले भाग ऊपर की तरफ दिखा रखे हैं, इसका मतलब इनकी डायरेक्शन सही है और इसका मोशन भी इस तरह से हो रहा है। यहाँ वेव मोशन कर रही है, तो यहाँ दो तरह की स्पीड है, एक है speed of propagation of wave, एक है स्पीड ऑफ प्रोपेगेशन या ऑसिलेशन ऑफ पार्टिकल्स। यहाँ ऑसिलेशन कौन कर रहा है, पार्टिकल्स कर रहे हैं। भी एसएचएम में और वेव में डिफरेंस ही क्या है, एसएम एक सिंगल ऑब्जेक्ट का ऑसिलेशन है और वेव है क्या, उस प्रकार के बहुत से पार्टिकल्स जब कंबाइन होकर के क्या करते हैं ऑसिलेशन, उसको अपन वेव कहते हैं। तो वो डिफरेंस आता है यहाँ पर। तो यहाँ एक पार्टिकल कर रहा है एसएम और यहाँ तो बहुत से कर रहे हैं, ग्रुपिंग हो गई। ओके, जब ये इस तरफ मूव कर रही है ना, उस वाले में ये वाला भाग जो है इसके सारे पार्टिकल्स ऊपर की तरफ ऑसिलेट करेंगे, यहाँ जीरो होगा, ये ऐसे ऊपर की तरफ जाएंगे, और ये वाले सारे जो पार्टिकल है ना, देखो ये सब, ये सब नीचे आएंगे, ये सब नीचे आएंगे। पर यही प्रोसेस अगर आप लगाते हो किसमें, आते समय, उसको उल्टा याद कर लो। अब ये जाते समय ऊपर की तरफ थे, ये नीचे आएंगे, बाकी सारे ऊपर की तरफ ऑसिलेट करेंगे। बिल्कुल ढंग से ध्यान कर लो याद करने के लिए। इस तरफ ये मूव कर रही थी, पत्थर आप डालते हो, ये वाले पार्टिकल नीचे जा रहे हैं, तो इसके साथ का जो आधा भाग है उसका ऑसिलेशन और उसके बाद वाला दोनों ठीक अलग अलग तरह से ऑसिलेशन शो करते हैं। अब सुनो, मुझे बताओ, जैसा आपका क्वेश्चन था उस क्वेश्चन में ध्यान दो आप कि वेव जा किस तरफ रही है, बोलो इस तरफ। अब पॉजिटिव अक्ष में जा रही है और आपको पार्ट ये दिखा रखा है, तो ये पार्टिकल ऊपर जाएगा या नीचे? ऊपर जाएगा। तो दिशा कैसी वही, प्लस जे में। बहुत बढ़िया, आनंद वाली बात आगे देखो इसमें तो। तो हमारा आंसर कितना, रूट थ्री पाई अपॉन पचास जे मीटर पर सेकंड, क्योंकि प्लस जे आएगा तो आपका आंसर कौन सा, फर्स्ट। ओके, देखो साहब कितना शानदार क्वेश्चन है, तभी तो कह रहे हैं हम लोग पूरी थ्योरी के साथ आपको चीजें प्रोवाइड कर रहे हैं, इसलिए इसको तो देख लेना ढंग से, वीडियो को एक बार नहीं दो बार देखना, निश्चित रूप से आपका NEET का एक प्रश्न आपका यहाँ सोल्व हो जाएगा, एक या दो मानो आप। क्वेश्चन नंबर 14, आइए साहब क्वेश्चन में कि एक रेजोनेंस ट्यूब है जो कि 512 हर्ट्ज आवृत्ति का एक ट्यूनिंग फॉर्क के साथ रेजोनेंस कर रही है। प्रथम अनुनाद पर जल का तल इतने पे है, दूसरे पे कितना इतने पे है, यानी तो आपको दे दी कौन सी L1 और दे दी आपको कौन सी L2। तो ध्वनि के वेग की गणना करने में अधिकतम संभावित त्रुटि कितनी होगी? तो यहां तो आपको इसका जो वेग निकालने का फॉर्मूला होगा, ध्यान होगा शायद, लैम्डा तो कितना होता है बच्चों इसमें टू, एल टू माइनस कौन सा एल वन, और वी कितना होता है एन इंटू लैम्डा, तो इसको ओनली एन से मल्टीप्लाई करना है तो टू इंटू एन, और ये साहब एल टू माइनस कौन सा एल वन, कोई समस्या नहीं है। अब हमारे पास एन कितनी है देखो 512, तो इसकी वैल्यू जो है वो दो इंटू कितना, ये 512, और ये लंबाई यहां पर आप पुट करोगे, पुट करने से हमारे पास इसकी वेलोसिटी आ जाएगी और वेलोसिटी जो आपको मिलेगी वो करीब करीब यहां इसको पूरा सोल्व करोगे ना, ये सीजीएस में सौ से भाग दे के सोल्व करना ढंग से, तो ये वेलोसिटी इसकी मिलेगी आपको तीन सौ तीन सौ बत्तीस पॉइंट आठ मीटर पर सेकेंड। थी कितनी? तीन सौ बत्तीस, मिली कितनी? तीन सौ बत्तीस पॉइंट, बिल्कुल ओनली गुणा करना भाई, अब ये प्रोसेस आपका खुद का काम है। अब देखो डिफरेंस कितना आया, त्रुटि कितनी आई, पॉइंट आठ की आई ना, पॉइंट आठ मीटर पर सेकेंड, और आंसर किसमें है? सीजीएस में, तो पॉइंट आठ को आप गुणा करो सौ से तो कितना, अस्सी सेंटीमीटर पर सेकेंड। इस तरह से आपको करना है, कर लेंगे। ओके, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन क्या कह रहा है देखो कि एक ध्वनि अवशोषक बीस डेसिबल स्तर की ध्वनि को एब्जॉर्ब करता है, रोकता है, तब तीव्रता में कमी का गुणांक कितना है। बहुत ही प्यारा प्रश्न देखो। तो जो ध्वनि की लाउडनेस होती है ना बच्चों, उसका फॉर्मूला क्या होता है, L बराबर दस लॉग टेन बेस I one तीव्रता पे I one upon कितना आई नॉट, और आई नॉट होती है थ्रेशोल्ड इंटेंसिटी होती है, फिक्स होती है, दहली तीव्रता कहलाती है। और किसी I one तीव्रता पर, I one तीव्रता पर प्रबलता यानी लाउडनेस कितनी, एल वन है। और चलो दूसरी तीव्रता मैं कह दूं कि बीस डेसिबल उसने एब्जॉर्ब कर दिया तो कितनी रहेगी, तो पहले I one थी फिर आई टू का काम करना है, तो एल टू कर दूं यहां पे दस और लॉग कितना ten base I two by I naught. एक तो ये सोचो कि पहले तीव्रता I one थी तब अलग लाउडनेस थी, फिर कुछ साउंड उसकी एब्जॉर्ब कर ली गई है तो बाद की लाउडनेस कैसी कम है, इसका मतलब एल वन ज्यादा है एल टू बड़ा है। पहले ये कंफर्म कर लो। कई बार यही क्वेश्चन उल्टे रूप में आता है, ये बोले कि कोई हियरिंग एड अपन ने पहन लिया, मान लो अपन कान में कुछ हियरिंग के लिए जो डिवाइस लगाते हैं उससे जो साउंड की इंटेंसिटी बढ़ गई, यही प्रश्न ऐसे आता है ना कि बीस डेसिबल से आपने किसी हियरिंग एड को लगाया और उससे लाउडनेस कितनी बीस डेसिबल बढ़ गई, तो उस केस में एल टू बड़ा होगा एल वन छोटा होगा। बात समझ आ गई ना? अच्छा, पर इसमें एल वन बड़ा एल टू छोटा है, तो इसका मैं डिफरेंस करूं, इनमें एक में से तो घटा दूं, बस ये है कितना log ten base I one minus कितना log ten base I naught, यहाँ log ten base I two minus कितना log ten base I naught, I naught वाला स्टेप तो कट जाएगा। अब यहां से अपन डिफरेंस करेंगे तो हमारे पास ये डेल्टा एल आ गया, उसको अपन ले रहे हैं L two minus L one बराबर, इसको अपन लिखें तो दस लॉग टेन बेस कितना बच्चों हो गया I one upon I two. Difference करेंगे, दस तो कॉमन ले लेंगे, तो log ten base I one minus कितना लॉग टेन बेस आई टू रहेगा, वापस इसको कंबाइन करोगे, इस तरह से फॉर्मूला आपका बन जाएगा। अच्छा, अब ये कमी कितनी थी, ये वैसे अधिक है, अधिक में से कम घटाया अपन ने, तो ओनली उसका मोड लिखना है, वो मेरे प्यारे बच्चों है कितना बीस। अब इसको इससे उड़ाऊं, दो आ गया, तो इससे आप सोल्व करेंगे तो लॉग, इसका लॉग हटा दूं, log ten base I one upon I two है ना, मुझे इसका मान लो ये हटाना है, तो log ten base I one upon I two का मान हमारे पास दो है, तो इससे सीधे ही मैं ज्ञात करता हूं I one by I two, तो वो कितना हो गया दस की पावर दो यानी सौ, और इससे अपन सॉल्व करेंगे तो मेरे पास आई टू का मान कितना आया, आई टू आ चुका है आई वन अपॉन हंड्रेड। अब आओ साहब कि बाद की इंटेंसिटी पहले से कितना गुना कम हो चुकी है, हंड्रेड गुना कम हो चुकी है, सौ गुना कम हो चुकी है, तो तीव्रता में कमी का गुणांक कितना है, कितना है आंसर आपका सौ, कमी का गुणांक, तो सौ आपका आंसर आ जाए। बिल्कुल अच्छे से कर सकते हो, कोई इश्यू है ही नहीं। देखो और आप चेक करो, हर क्वेश्चन अपने आप में विशिष्ट है, इसलिए पंच आपके लिए बिल्कुल पंच का काम करेगा NEET के लिए और जी मेन के लिए भी। आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ये है किसी तार का तनाव, लंबाई और त्रिज्या कांस्टेंट है, आवृत्ति एन और तार की डेंसिटी के वर्गमूल के मध्य कौन से प्रकार का ग्राफ बनेगा। तो इसकी भी तैयारी हम लोगों ने पहले से कर रखी है। तो जो फ्रीक्वेंसी होती है अपन ने पढ़ा था वो था कितना P upon two L R into कितना रूट टी अपॉन कितना रो इंटू पाई, ये हम लोगों ने पढ़ा था। इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या एन और डेंसिटी, कौन कौन, एक तो एन और एक प्यारे बच्चों कौन सा डेंसिटी, बस इसको आपने चेंज किया, बाकी सब कांस्टेंट है। तो इसमें रिलेशन क्या रहा देखो, ये रहा n proportional to one upon root rho रह गया। तो ग्राफ हम किसका बनाते हैं, ग्राफ कैसा बनाते हैं उस पर डिपेंड करता है। मान लो ग्राफ किसमें, एन में और वन अपॉन रूट रो में है, ग्राफ कैसा बनेगा, स्ट्रेट लाइन बनेगा। ग्राफ किसमें बनाया हम लोगों ने, एन में और रूट रो में, यानी इसको मैं वाई मान लूं और इसको वन अपॉन एक्स कह दूं, यानी इसको मैं एक्स मान लूं, ग्राफ कैसा बना, y proportional one upon x. तो, तो किसका ग्राफ है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, तो ग्राफ कौन सा बन गया, थर्ड। बिल्कुल अच्छे से बस केवल क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना है, कुछ नहीं करता हम तो, हम कुछ नहीं कर रहे हैं, सिंपल जो है ना उसको देखते हैं ढंग से, उसको पढ़ लेते हैं और उसको अप्लाई कर देते हैं और ये बच्चों को सिखाते हैं। ठीक है, आओ क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, क्वेश्चन 17 देखो हमसे क्या कर रहा है कि दो स्वरित्र P और Q को एक साथ बजाए जाने पर उत्पन्न विस्पंदों की संख्या को सरल रेखा OA द्वारा व्यक्त किया गया है। दोनों को साथ अपन कंपित कराते हैं तो OA से, तो एक सेकंड में कितने सुने विस्पंद? तीन, वही होते हैं विस्पंद आवृत्ति। यहाँ देखो ये समय है, यहाँ पर एक सेकंड, दो सेकंड, एक प्रति सेकंड कितना डिफरेंस है आवृत्ति का। तो देखो यहाँ पर एक सेकंड में कितने तीन सुने ओ के अनुसार और बी के अनुसार कितने दो सुन रहे हैं। तो पहले केस में जो विस्पंद इसके हैं बी, वो है मेरे प्यारे बच्चों कितने, तीन है। ठीक, आगे पढ़ो क्वेश्चन को। पी और क्यू दो हमारे पास थे ट्यूनिंग फॉर्क, एक तो पी है, एक कौन सा क्यू दो है, और इनको साथ बजाने पे कितने पहले विस्पंद सुने, तीन सुने। अब कह रहा है कि क्यू को मोम से भारित करके पुनः दोनों को हम बजाते हैं साथ साथ, तो ओ बी यानी फिर कितने सुन रहे हैं बी डैश, वो हैं कितने, दो सुन रहे हैं भाई, एक सेकंड फिर कितने दो ही सुन रहे हैं, तो विस्पंद की संख्या घट गई, कोई बात नहीं है। अब कह रहा है यदि P की आवृत्ति 341 हर्ट्ज, Q की आवृत्ति कितनी है, तो पहले सोचो कि P की जो फ्रीक्वेंसी है वो आपको दे रखी है कितनी, 341, और पहले इस भाग के अनुसार, फर्स्ट वाले के अनुसार जब दोनों को अपन साथ करते हैं वाइब्रेट तो कितने विस्पंद, तीन सुने, इसलिए Q की संभावित आवृत्ति कितनी होनी चाहिए, वो होनी चाहिए 341 प्लस माइनस कितना, तीन, ये तो होनी चाहिए, या तो तीन इससे अधिक या तीन इससे कम। जब इसे तीन अधिक और कम करेंगे तो देखो तीन इससे अधिक करूं और तीन इससे कम करूं तो इकतालीस प्लस तीन कितना, तीन सौ चौवालीस, तीन से कम कर दूं तो कितना हो गया, तीन सौ अड़तीस, इतनी हर्ट्ज। मतलब Q की फ्रीक्वेंसी या तो कितनी है तीन सौ चौवालीस या तीन सौ कितना अड़तीस में से कोई एक फ्रीक्वेंसी है। पर अब उसको भी फाइंड करने के लिए, कंफर्म करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट और किया गया और उसने कहा कि अगर मैं इस Q पे, जो Q, ये Q की फ्रीक्वेंसी आ गई बच्चों, ये Q की फ्रीक्वेंसी है, या तो ये फिर या ये। अब कह रहा कि अगर Q को हम मोम से भारित करते हैं तो ऐसे प्रश्नों में हमेशा दो चीजें आती हैं, या तो हम उसकी एक भुजा है उसको घिसते हैं, या फिर उसमें भुजाओं को हम क्या करते हैं, मोम से भारित करते हैं। जैसे भारित करते हैं तो फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है और उसको अपन रब करते हैं, घिसते हैं तो फ्रीक्वेंसी उसकी बढ़ जाती है। हमने Q को घिस दिया या हमने इस पे मोम लगाया है, तो प्रश्न कह रहा है कि उस पे मोम आरोपित करा गया है तो लोडेड हो चुका है, इसलिए उसकी फ्रीक्वेंसी कम हो गई है। यानी अगर वो फ्रीक्वेंसी तीन सौ 344 वाला होता तो इसकी फ्रीक्वेंसी कम होती कितनी, या तो 343 होती मोम लगाने के पश्चात, या कितनी होती 42 होती, या कितनी फिर 41 होती, ऐसे होती। और अगर ये वाली है तो फ्रीक्वेंसी क्या होती बच्चों, या तो 301 कम 37 कर दो, या 300 इसमें कितना 36 कर दो, या 300 कितना 35 कर दो, ये तो थी ना। परंतु अब अपन इसमें P और Q को साथ बजाएंगे तो ध्यान देना, यदि अपन इसको मानते हैं 344 को, तब इन दोनों को एक साथ कंपित करने पर ये 341 कितना 343, डिफरेंस कितना 2, यानी इससे इस वाले से आपको भी 2 सुनाई दे सकते हैं। परंतु अगर मैं ये मानता हूं तो इकतालीस सैंतीस का डिफरेंस ही कितना हो चुका बच्चों, 4 फिर 5 6 बढ़ेगा, इसका मतलब इससे संभव नहीं है। तो आपका आंसर कौन सा, 344 यानी 344, ये इसका राइट आंसर है। तो आपका आंसर कितना, 344 हर्ट्ज। बहुत बिंदास प्रश्न है, ऐसे प्रश्न एग्जाम में अक्सर पूछे ही जाते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18 क्या बोला इसने, देखो V बाई टेन की चाल से एक स्रोत तथा श्रोता एक दूसरे की ओर गति करते हैं, जहां v ध्वनि की चाल है। यदि स्रोत द्वारा उत्पन्न किए गए स्वर की आवृत्ति कितनी f है, तो श्रोता द्वारा सुनी गई आवृत्ति लगभग कितनी होगी। यानी क्वेश्चन देखो ऐसा है, यानी ऑब्जर्वर और सोर्स दोनों ही एक दूसरे की तरफ गति कर रहे हैं और दोनों की स्पीड कितनी है बच्चों, v by ten और v by ten, दोनों पास आ रहे हैं, दोनों के कारण दूरियां घट रही हैं, दोनों के प्रभाव से फ्रीक्वेंसी कैसी बढ़ेगी, तो यहां तो इश्यू है ही नहीं। तो यहां जो एन डेज फ्रीक्वेंसी है Doppler Effect के अनुसार कितनी, n इंटू वी वी। अब दोनों प्रभाव कैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ाने वाले होने चाहिए, तो यहां कर दो v प्लस we not और ये कौन सा माइनस का v, सॉरी यहां क्या बनेगा माइनस का, माइनस का we not. अब we not की वैल्यू पुट कर दो ना सीधी, तो देखो कितना v बाई टेन, यहां भी कितना v बाई टेन, करो सॉल्व। यहां वन प्लस वन अपॉन टेन, ग्यारह अपॉन दस, ये हुआ ग्यारह अपॉन दस वी अपॉन यहां कितना v माइनस वी अपॉन दस, एक माइनस एक बटा दस, दस माइनस कितना एक, तो नौ बटा दस, ये नाइन अपॉन कितना टेन वी। अब v बाई टेन से v बाई टेन कैंसिल हो गया, हमारे पास वैल्यू कितनी है ग्यारह बटा नौ, भाग दो ग्यारह बटा नौ में, तो नौ पहले भाग किया कितना वन बार, फिर बचा कितना नौ दस दो अठारह, दो फिर दो, तो वन पॉइंट टू टू आ गया ना। अब सोल्व कर दो भाई, तो एन डैश बराबर है कितना एन इंटू one point two two, तो आपका आंसर है वन पॉइंट टू टू एन। तो आंसर, राइट आंसर क्या हुआ बोलो, सेकंड। इसमें जो फॉर्मूले वगैरह हैं उस पर कुछ और आपको डिस्कस करेंगे अभी थोड़ी देर बाद में। तो आते हैं क्वेश्चन नाइनटीन पर। क्वेश्चन है कि एक पुलिस की कार दो सौ चालीस हर्ट्ज की आवृत्ति पर एक ध्वनि उत्पन्न कर रही है। जब कार रेस्ट में है, रेस्ट में है तो इसकी फ्रीक्वेंसी ये है। यदि ध्वनि की चाल तीन सौ तीस मीटर पर सेकंड हो तो ग्यारह मीटर पर सेकंड चाल से कार की सतह, कार की तरफ पहुंचने वाले प्रेक्षक को सुनाई देने वाली आवृत्ति कितनी होगी। तो इसका पहले अपन जो फॉर्मूला है वो आपको शेयर कर दें। देखो जैसे आपने पढ़ा इसमें Doppler Effect ऑफ साउंड, तो उसमें जो एक तो है सोर्स, एक है हमारे पास ऑब्जर्वर। तो मान लो ये तो है ऑब्जर्वर, ये कौन सा है सोर्स। इसने फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस करी, मान लो कितनी एन फ्रीक्वेंसी। अब पास आए दूर जाए, ये पास आए दूर जाए, इसकी जो वेलोसिटी है अपन लेते हैं वी नॉट, इसकी वेलोसिटी क्या लेते हैं अपन वी एस। मेन इश्यू रहता है इसमें कि जब दोनों पास आए, एक पास आए कैसी बाय, दोनों के बीच की सापेक्ष दूरी डी अगर बढ़ती है, डी बढ़ती है तो प्यारे बच्चों इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, लैम्डा है वो कैसी घटती है, और टाइम पीरियड भी कैसा घटता है, आवर्तकाल भी घटता है। ठीक इसी प्रकार से अगर मान लो डी कैसा है बढ़ घट रहा है तो फ्रीक्वेंसी कैसी घटेगी और लैम्डा बढ़ेगा, टी भी कैसा बढ़ेगा। एक बात बिल्कुल ध्यान देना अच्छे से, नोट वाली बात है कि अगर एस रेस्ट में हो, एस कैसा हो रेस्ट में हो, एस की गति से जो लैम्डा है ना लैम्डा, उसको विशेष तौर ध्यान देना। अगर लैम्डा रेस्ट, सॉरी अगर सोर्स रेस्ट में है तो लैम्डा में कोई बदलाव नहीं आएगा। गतिशील है तो लैम्डा बदलेगी साथ में, वो तो फ्रीक्वेंसी हमेशा बदलती है, चाहे सोर्स मूव कर रहा हो चाहे ऑब्जर्वर। ओके, अब इन सारों में देखो कि मेन आपको ध्यान रखना चाहिए एन वाला फॉर्मूला। तो ये फॉर्मूला कैसे है देखो कि एन डैश वास्तविक आवृत्ति कितनी थी एन थी, आभासी आवृत्ति कितनी एन डैश है। तो जो एन डैश का फॉर्मूला होता है वो होता है एन इंटू ये v velocity of sound upon velocity of sound, फिर है प्लस माइनस प्लस माइनस। हमारे पास दो स्पीड है, एक तो है v कौन सा we not, एक कौन सा वी एस। हम मोस्टली क्या फ्रीक्वेंसी याद रखते हैं, उसमें ध्यान रखो ओ से ओवर, ओ से ओवर, तो यहां जो आएगा कौन सा हमेशा वी नॉट आएगा और ये कौन सा वी एस।
साउंड भी मान लो मूव कर रही है, सॉरी साउंड तो मूव करती करती है, हवा मूव कर रही हो, तो अगर हवा एस से किस तरफ आ रही हो, ऑब्जर्वर की तरफ, तो प्लस लेनी है, दोनों में प्लस लेनी है, तो प्लस, यहां भी प्लस, यहां भी प्लस। मान लो वी कौन सा, डब्ल्यू, वी डब्ल्यू। अगर मान लीजिए ओ से एस की तरफ हवा बह रही हो तो आपको दोनों जगह ही माइनस लेना है, ध्यान देना बिल्कुल ठीक से। मोस्टली इसका उपयोग होता नहीं है। तो बात रही किसकी, इन सब की। अब इनके साइन आप लेंगे तो ध्यान देना अच्छे से कि आवृत्ति बढ़ाने वाला घटाने वाला। मान लो इस वी नोट से आवृत्ति बढ़ानी है तो प्लस, घटाने पर माइनस, इससे आवृत्ति बढ़ानी है तो माइनस, घटानी है तो प्लस। दोनों मूव कर रहे हैं, कौन सा मूव कर रहा नहीं है, उस हिसाब से आपको इनके साइन लेने होते हैं। ठीक वैसे ही जो इसका लेमडा है वो है लेमडा डैश लेमडा बराबर। अब चूंकि दोनों रिवर्स में है तो यहाँ पे v अपॉन v है, बस ये वाला पोर्शन आपको अब यहाँ लिख देना है और ये वाला पोर्शन आपको यहाँ लिख देना है। ऐसे टी डैश के रूप में आपको निकालना हो, टी डैश बराबर टी, तो यही सेम प्रोसेस जैसे लेमडा की वैसे ही टी के लिए कर लेनी है। ये मेनली आपको काम में लेना है, समझे। अब मैं आता हूं वापिस उस प्रश्न में आता हूं। एक पुलिस की कार 240 हर्ट्ज की आवृत्ति एक ध्वनि उत्पन्न कर रही है। मान लो पुलिस की कार है और वो एक साउंड उत्पन्न कर रही है, जैसे ये कोई कार है और ये है कैसी रेस्ट में, और इसने जो फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस करी एन, वो है बच्चों के तीन, तीन सौ बीस हर्ट्ज, कोई समस्या नहीं है। यदि ध्वनि की चाल इतनी है तो 11 मीटर पर सेकंड चाल से कार की तरफ पहुंचने वाले प्रेक्षक को, एक प्रेक्षक है कोई, ये कोई प्रेक्षक है जिसकी स्पीड यानी ऑब्जर्वर है, तो इसका वी नोट कितने 11 मीटर पर सेकंड से पास आ रहा है, यह है रेस्ट में, वो पास आ रहा है, इसका मतलब इसका वी एस कितना बच्चों, वी एस है जीरो, वी नोट कितना है 11 मीटर पर सेकंड। और पूछा क्या है, तो प्रेक्षक को सुनाई देने वाली आवृत्ति कितनी होगी। तो अपन जानते हैं मेरे प्यारे बच्चों कि एन डैश बराबर कितना, एन, एन कितना है 320 इंटू वी अपॉन we तो है 330 तो आना ही आना भाई, अपॉन कितना 330। अब कौन सा दे रखा अपने को, वी नोट ओ से ओवर ऊपर जाएगा येलो साहब, तो जोड़ दूं उसको प्लस ग्यारह, क्योंकि पास आने पे आवृत्ति बढ़ती है तो प्लस कर दो, सही है। अब इसको सॉल्व करना देखो, तो 320 इंटू ये आपका हो चुका है कितना 341 अपॉन कितना 330। अब इसको अपन काट दें जीरो से जीरो कैंसिल, इसको उड़ाएं अपन कितने, ग्यारह से, ग्यारह से डिवाइड करें तीन बार, यहाँ कितना तीन और फिर कितना एक, तीन और ये एक। अब इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। तो ये हमारे पास रहा कौन सा, बत्तीस इंटू इकतीस, कहीं गड़बड़ तो नहीं कराना। ग्यारह से आप करेंगे इसको तो ग्यारह तीन और फिर एक इकतीस। हाँ, इसमें देखो एक थोड़ी सी अपन ने मिस्टेक की कि फ्रीक्वेंसी हमने कितनी ली थी, तीन सौ बीस, एक्चुअल में है कितनी दो सौ चालीस। तो इसको एक बार मैं मिटाऊं देखो, तो वापिस इसका आंसर देख लें। एन डैश बराबर कितना दो सौ चालीस इंटू ऊपर तो वैसे ही कितना तीन सौ इकतालीस अपॉन कितना तीन सौ तीस। उड़ाऊं इसको देखो, सही है। अगर मैं इसको उड़ाऊं ग्यारह से, तो ग्यारह से उड़ाने पे यहां तो कितना तीन, और यहां हमारे पास कितना था तीन और ये एक, इकतीस। इसको उड़ा दूं क्या ट्वेंटी फोर से थ्री को, तो ये हो गया आपका एट। अब एट को थर्टी वन से करो मल्टीप्लाई, एट इंटू वन कितना एट, एट इंटू तीन कितना ट्वेंटी फोर, दो सौ अड़तालीस। तो दो सौ अड़तालीस हर्ट्ज इसका सही आपका आंसर है फर्स्ट, कोई समस्या नहीं। बस जो मैंने आपको बताया ना फॉर्मूले जो कैसे लगाने हैं वो ढंग से आप लगाएंगे, आंसर बिल्कुल आपके सारे सटीक आ जाएंगे। अगला क्वेश्चन है कि प्रेक्षक तथा ध्वनि के स्रोत के बीच की दूरी तीन गुना बढ़ाने पे ध्वनि की तीव्रता कितनी हो जाती है। आओ साहब, तो यहाँ पे प्रेक्षक को और ध्वनि के स्रोत से दूरी का खेल है पूरा तीव्रता पे। तो यहाँ पे मैं ये बताऊं पहले कि जो इंटेंसिटी ऑफ साउंड वेव है, तो सोर्स हमारे पास या तो पॉइंट सोर्स होगा या कौन सा होगा, लाइन सोर्स होगा, या कुछ लिखा नहीं होगा। ध्यान कर लो पहले से, अगर ऐसे प्रश्न में सोर्स की नेचर दे रखी नहीं हो तो हमेशा पॉइंट सोर्स मानना है। और पॉइंट सोर्स होने पे जो उसकी इंटेंसिटी होती है ना आई, वो हमेशा क्या होती है, डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। और अगर सोर्स कैसा आपका लीनियर हो तो आई हमेशा कैसी है, डिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनली होती है। जैसे यहाँ कोई पॉइंट सोर्स है, हमें यहाँ से डी दूरी पे इंटेंसिटी चेक करनी कैसे बदल रही है वो। और अगर मान लो कोई यहाँ पे लाइन सोर्स है, बड़ा लेंदी, उसकी लाइन बहुत ज्यादा हो, कहां से, पॉइंट ऑफ डिस्कसिंग से, दूरी से अगर इसकी लंबाई ज्यादा हो सोर्स की, तो उस केस में हम इसको कैसा मानेंगे, लाइन सोर्स, और तब इसकी आई कैसे वन अपॉन डी की होती है प्रोपोर्शनल। और इस प्रश्न कुछ लिखा नहीं है, केवल दूरी को हमने कितना तीन गुना बढ़ा दिया, तो दूरी को तीन गुना बढ़ाने से कितनी इंटेंसिटी आपकी वन बाई एन रह जाएगी, वन, वन अपॉन नाइन हो जाएगी, कोई इश्यू नहीं है। और यहां करते हैं तीन गुना तो वन अपॉन थ्री रह जाएगी।
ओके, क्वेश्चन नंबर 21, एक छोटे लाउड स्पीकर से इमिट हो रही शक्ति कितनी इतनी है और इससे विकिरित ध्वनि की तीव्रता 3 मीटर दूरी पर कितनी 2 वाट पर मीटर स्क्वायर है। यदि लाउड स्पीकर की शक्ति को दुगना कर दिया जाए तो 6 मीटर पर तीव्रता कितनी होगी? बिल्कुल इंटेंसिटी का बहुत ही प्यारा प्रश्न है ये। तो जैसे मान लो ये हमारे पास एक सोर्स है और इस सोर्स की पावर कितनी P है और इसने और इससे मान लो D दूरी पर, इससे D दूरी पे आपको इंटेंसिटी फाइंड करनी है। इंटेंसिटी होती क्या है? इकाई एरिया पर प्रति सेकंड यहाँ पे जो है ना इंटेंसिटी वो किस तरह से अपन डिफाइन करेंगे। मान लो यहाँ P power का कोई सोर्स था और इससे इस तरह से वेव निकल रही है, लाइट निकल रही है, या मान लो कोई एनर्जी इमिट हो रही है और मुझे D दूरी पे देखना है, तो इसका आप D दूरी का बनाओ एक स्फीयर, क्योंकि पॉइंट सोर्स जो होता है साउंड भी करता है इमिट, वो ऑल पॉसिबल डायरेक्शंस में सब तरफ करता है। जब सब तरफ इस तरह से मूव होते फैलेगा तो एक तरह से वो कितना 4 पाई डी स्क्वायर एरिया में फैल गया। कितने फैला है? 4 पाई डी स्क्वायर में। तो एक सेकंड में उसने पी पावर जनरेट करी, एक सेकंड में उसने पी जूल मान लो एनर्जी निकाली है और वो 4 पाई डी स्क्वायर एरिया में फैल रही है, तो उसके इकाई एरिया पर कितनी गिरी, वो है कितना P upon 4 pi D square. वही मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर इंटेंसिटी है। तो अगर इसमें आप यहाँ पर इंटेंसिटी फाइंड करोगे तो आई हमारे पास इस P power के सोर्स से D दूरी पर कितनी हुई, देखो यह है P upon 4 pi D square. तो सोर्स की पावर दी जाने पर इंटेंसिटी जो आपको मिली है वो कितनी है, 1 upon P upon D square के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अब इससे आपको निकालना है कि 6 मीटर पर तीव्रता कितनी है, तो दो इसमें पार्ट बन गए, इसको सही से सॉल्व कर लो। बढ़ो आगे, देखो आई समानुपाती 1 अपॉन पी अपॉन डी का स्क्वायर है, तो मैं इसको लिखूं देखो I two upon I one, I two upon I one is equal to, तो टू वन के रूप में लिखा है तो कर दो, तो P two upon P one into ये है D one by D two का स्क्वायर। बस अब डाटा किस तरह से है उनको देख लो भी। तो पावर पहले कितनी थी 10 वाट, अब कितनी करी अपन ने उसको डबल, तो ऐसे लिखो देखो P2 कितनी हो गई 20, पहले कितनी थी 10, इंटू डिस्टेंस पहले कितनी थी भाई 3 मीटर, अब करी कितनी 6 मीटर, तो 3 ये 6 इसका स्क्वायर, तो यहां तो है 2 इंटू ये 3 बटा छह कितना, ए बटा दो का स्क्वायर कितना हुआ तो 1 बाई फोर, इसको सोल्व करने पे कितना एक बटा दो।
ओके, तो पहले इसकी कितनी थी इंटेंसिटी बच्चों, दो थी। तो आप देखें इसमें कि जो क्वेश्चन आपने अभी किया है तो I two upon I one का मान कितना है, वन बाई टू है। तो इससे यदि आप आई टू की वैल्यू फाइंड करते हो तो वैल्यू कितनी आई, आई वन अपॉन दो, और आई वन कितनी दो थी, दो बटा दो, यानी कितना हो गया एक वाट पर सेंटीमीटर स्क्वायर। ये इसकी बाद की इंटेंसिटी है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, समझे आप। देखो इस पंच एट में Wave Theory के और Doppler Effect के वो सारे क्वेश्चन हैं जो कि एग्जाम से रिलेटेड हैं, ठीक है, इसलिए हम इसको विशेष तौर से आपके लिए बना रहे हैं, आपके लिए तैयार कर रहे हैं। आए क्वेश्चन नंबर 22। तो इसमें देखो आप कि आई तीव्रता की ध्वनि का तीव्रता स्तर कितना 30 डेसिबल है, एंड लाउडनेस आपको दे दी चेंज नहीं है, तो अनुपात आई अपॉन आई नोट कितना है, जहां आई नोट क्या है, सुनने की दहलीज तीव्रता है। अभी हम इसे पहले सीख के आए थे कि लाउडनेस होता क्या है, एल बराबर होता है 10 और लॉग 10 बेस कितना I one upon I naught. हमें इसमें लाउडनेस क्या दे रखी है 30, उड़ाओ इसको, कितना 3 आ गया, यानी log 10 base I naught I one upon I naught, जिसकी वैल्यू आपको दे रखी है 3, तो इससे अपन सॉल्व करेंगे तो आई वन अपॉन कितना आई नॉट बराबर कितना 10 की पावर 3, यानी कितना 1000 आ गया। तो इनका रेशियो कितना आया, I one upon I naught है कितना 1000। चलो आपका आंसर कितना सेकंड। ओके, तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पे। 23 क्या करा देखो, 3 मीटर लंबी एक डोरी जिसे दो दृढ़ आधारों के बीच खींचा गया है, तो दोनों कैसे हो गए इसके फिक्स एंड हो गए, 3 लूपों के साथ कंपन करती है, तो निष्पन्द और प्रस्पंद के बीच की दूरी। तो यहां पर एक तो ये मेंशन करना जरूरी है कि दोनों कैसे निष्पन्द प्रस्पंद कंसेक्यूटिव एक के बाद एक आने वाले, उसके बाद तो अपन आंसर सीधे नहीं पाएंगे। तो हल्की सी यहाँ पे एक एरर है ये, पर नहीं दे रखा तो अपन को ऐसे मानना पड़ेगा। इससे पहले भी अपने क्वेश्चन था इस तरह से। तो यहाँ पे डिस्टेंस कौन सी, एंटी नोड और नोड के बीच की, नोड और एंटी नोड के बीच की होती कितनी है, लेमडा बाई 4। हमें तो लेमडा फाइंड करके आपका आंसर फाइंड करना है, बस ये काम करना है। इसके लिए सिर्फ आपको लेमडा चाहिए, उसको अपन जैसे दे रखी कंडीशन उससे निकालेंगे। देखो 3 मीटर लंबी रस्सी है वही, इसके दोनों एंड आपने कर दिए हैं फिक्स, फिर 3 लूपों के साथ कंपन कर रही है, तो 3 लूपों के साथ कंपन कर रही है, तो ये इस तरह से बन गए। देखो ये इस तरह से इसमें बनी रिस्टोरिंग आपकी, हाँ रिस्टोरिंग वेव बन गई, अप्रकंपन बन गई। अब इसमें देखो आपको इसकी लंबाई दे रखी है कितनी, 3 मीटर, और वेवलेंथ के रूप में ये हमारे पास कितना है, थ्री बाई टू लेमडा, ये आपस में बराबर है। तो इसको मैं इक्वेट करता हूं तो 3 बराबर कितना हुआ, 3 लैम्डा बाई टू, इसको इससे उड़ा दूं तो इससे सॉल्व करने पे हमारे पास लैम्डा कितना, 2 मीटर आ गया। अच्छा, अब इस 2 को मैं यहाँ पुट करूं तो 2 बटा कितना 4, तो हमारे पास वैल्यू कितनी एक बटा दो, यानी कितना पॉइंट पांच मीटर। ये है नोड और एंटी नोड के बीच की distance, that is point five metre. Okay, बड़े क्वेश्चन 24 की तरफ। तो 24 क्वेश्चन क्या करा देखो, एक बंद ऑर्गन पाइप का तीसरा अधिस्वरक, बात आ गई उसी की पहले वाली, एक दूसरे खुले ऑर्गन पाइप के चौथे सनादि के साथ एक स्वर में है, तो पाइप की लंबाइयों की निष्पत्ति क्या है वो अपने को फाइंड करनी है। तो समझो देखो, पहले कौन सा है, क्लोज ऑर्गन पाइप है, उसका कितना तीसरा अधिस्वरक, थर्ड ओवरटोन। तो मैंने आपको पहला क्वेश्चन सिखाया था, उससे वापस आओ। देखो सबसे पहले आप जैसे क्वेश्चन इस प्रकार का आता है तो आप जो सीओपी थी उसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी ध्यान कर लो, we upon कितनी थी, फोर एल थी, और आपको क्या चाहिए, थर्ड ओवरटोन। इससे बनते सारे कौन से हैं, ओड हार्मोनिक। तो पहले कितना 1 वाला, फिर कितना 3 वाला, फिर कितना 5, फिर कौन सा 7। ये था कौन सा मूल स्वर, ये प्रथम अधिस्वरक, दूसरा, ये तीसरा, यही आपको चाहिए था। तो सेवन वी अपॉन कितना फोर एल, ये आपको चाहिए था बच्चों, ये चाहिए। इसका तो आपको एक पार्ट मिल गया। इसकी लंबाई को मान लें कितना अपन एल वन, तो seven B, seven V upon four L one, ये तो क्या था, थर्ड ओवरटोन की अपने पास फ्रीक्वेंसी आ गई। अब ये किसके साथ सन्नादी है, ये क्या बोल रहा है, एक दूसरे खुले ऑर्गन पाइप के चौथे सन्नादी के साथ सौरवेल में है। तो जो ओपन है ना, जो ओओपी है, उसका फोर्थ हार्मोनिक। अब मैंने कहा था हार्मोनिक मतलब यह है कि जो फर्स्ट फ्रीक्वेंसी उससे कितनी गुना है वो उतनी हार्मोनिक कहलाती है। ये तो फोर्थ हार्मोनिक है, तो आप जानते हैं इसकी फर्स्ट क्या होती है, V upon two L, V upon two L इसकी फर्स्ट है, इसका 4 गुना यानी कितना four V upon two L, ये इसकी है फोर्थ हार्मोनिक। और इसकी लंबाई दे रखी है आपको डिफरेंट, तो कर दूं four V upon two L two, ये आपकी रिक्वायरमेंट है साहब।
अब प्रश्न को सही से देख लो, दोनों कैसे एक स्वर में है, इसका मतलब दोनों की फ्रीक्वेंसी बराबर है। फिर कोट कर रहा हूं मेरी बात को, देखो मैं, जब भी ओओपी के और सीओपी के प्रश्न आते हैं आपको ज्यादा रटना नहीं है, सिर्फ फंडामेंटल क्या है, बेसिक कौन सा है, V upon four L, फिर ओड हार्मोनिक, वहां we upon कितना टू एल, फिर उसमें ओड और इवन सारे प्रकार के हार्मोनिक। क्या पूछा गया है, पहले मूल स्वर है, फिर प्रथम प्रथम अधिस्वर है, फिर सेकंड है। अधिस्वर तो उसी रूप में है, पर सनादि कैसे उसी आवृत्ति के रूप में आता है। जैसे यहाँ पे कौन सा, ये है प्रथम सनादि, तृतीय सनादि, पांचवी या सप्तम, नवम, ग्यारहम, इस प्रकार से इसमें सनादि बनती है, वो आपस में बराबर है। तो अब बोला कि ये ये इसके बराबर है, देखो, यानी अगर मैं इसको बराबर कर दूं, ये फ्रीक्वेंसी आपस में बराबर है, ये प्रश्न हो गया। इसमें अगर मैं देखो v को v से उड़ा दूं, मुझे यहां पे निकालना है लेंथ का रेशियो, तो इस लेंथ को ले जाऊं ऊपर और ये L पड़ी है तो L1 upon L two, ध्यान दो मैं L1 को यहां ला रहा हूं, L2 यहां पड़ा है, इसको यहां से कर दूं कट, तो यहां से ले आऊं नीचे, तो देखो मेरे पास तो वैल्यू कितनी आ गई, सात तो पहले से पढ़ाया था, चार दो और आगे कितना आठ, सेवन अपॉन एट इसका रेशियो आ गया, ये लो आंसर हो गया। कैलकुलेशन में कम से कम प्रयास होने चाहिए और बेहतरीन रिजल्ट आपका आना चाहिए, ये ध्यान हमेशा रखा करो आप। क्वेश्चन 24, 25 सॉरी, यदि ध्वनि तरंग का दाब आयाम तीन गुना कर दें तो ध्वनि तरंग की तीव्रता कितने गुना हो जाएगी? दाब आयाम, तो सामान्य साउंड वेव है उसकी जो इंटेंसिटी होती है ना, वो फ्रीक्वेंसी के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, वो जो दाब आयाम है उसके भी स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, इनटू जो उसका मीडियम है उसकी डेंसिटी के प्रोपोर्शनल, और जो उसकी स्पीड है वेव की उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तीन बातों पे मोस्टली डिपेंड कर रहा है, फ्रीक्वेंसी के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, जो प्रेशर एम्पलीट्यूड है उसके भी कौन सा स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, और वेलोसिटी के भी कैसा है, स्पीड के भी है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो क्या बोला, दाब आयाम को तीन गुना कर दिया, इसके तीन गुना करने से नौ गुना हो गया, तो क्या लो नाइन टाइम्स, कोई समस्या नहीं है। ये आपको याद रखना चाहिए भाई। यह है ध्वनि तरंग की तीव्रता की निर्भरता, अलग से है बिल्कुल। क्वेश्चन 26 पढ़ें, ध्वनि तरंग की तीव्रता, अभी जो बात की थी वही बात आ गई, जस्ट अभी हमने बात की थी देखो कि I proportional to कितना एन स्क्वायर इंटू कौन सा ए स्क्वायर इंटू कितना स्पीड v, बस इन तीन पे है। तो directly proportional to the wave velocity, बिल्कुल साहब वेलोसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, बिल्कुल साहब सब सहमत है, आप भी सहमत है, मैं भी सहमत हूं। तरंग आवृत्ति के वर्ग के समानुपाती तरंग की आवृत्ति के वर्ग के समान, बिल्कुल ठीक बात है। फिर दाब आयाम के वर्ग के समानुपाती, बिल्कुल प्रेशर एम्पलीट्यूड उसके भी स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, तीनों ही सही है। तो all of this very good. बढ़िया आगे क्वेश्चन में 27। ये प्रश्न भी अपने आप में बहुत ही प्यारा है और इसमें मैं आपको एक चीज सिखाता हूं जो आप सबके लिए बिल्कुल बिल्कुल नहीं होगी कि कैसे हम यहाँ पे जो डाटा आपको काम में आने वाले हैं उनको याद रखना है। ध्यान दें कि नाइट्रोजन गैस और हीलियम गैस में 300 केल्विन ताप पे ध्वनि की चालों का अनुपात निकालना है। ताप एक ही है पर गैसें कैसे अलग अलग हैं, तो ध्वनि की चाल जो है वो गैसों पे अलग अलग किस प्रकार से हैं, तो उसका जो फॉर्मूला आपको ध्यान होगा, मैं उसको लिखूंगा आपके लिए। V बराबर रूट गामा P अपॉन कितना रो बराबर कितना रूट ऑफ कितना P अपॉन रो पर निकालते हैं आइडियल गैस इक्वेशन से, तो कितना गामा तो है ही पहले से, ये आता है आर टी अपॉन कितना एम। अब एक तो गामा और एक एम, क्योंकि टी तो कांस्टेंट है, आर भी कांस्टेंट है, तो यहाँ पे जो V है ना वो V डिपेंड कर रही किस पे है, V प्रोपोर्शनल टू है बच्चों कितना root T upon, sorry sorry ये है किसके प्रोपोर्शनल, देखो ये प्रोपोर्शनल है गामा और एम के, गामा और एम इन दो पे डिपेंड कर रहा है। अब इनके सही सही वैल्यू अपने को बहुत फास्टली आने चाहिए। गैसें किस प्रकार की हैं, नाइट्रोजन और हीलियम, ये मोनो एटॉमिक गैस है, कौन सी आपकी डाई एटॉमिक गैस है, दोनों गामा भी कैसे डिफरेंट है। गैस दोनों मान लो होती एन टू ओ टू होती, गामा कांस्टेंट होता है, पर यहाँ तो अलग है ना। तो अब इसमें ये सारे करने पड़ेंगे। मैं बार बार एक बात आपसे कर रहा हूं, मैं बता नहीं रहा हूं, देखो क्या कि इस प्रकार के फॉर्मूले आने के पश्चात वन टू के रूप में लिखते कैसे हैं, तो उसमें हमेशा बच्चे गलती कर बैठते हैं। और अक्सर मैं मैंने इसको फील करा है, मैंने इन 10-15 सालों के अंदर ये फील करा है कि बच्चा इसको वन टू में लिख ही नहीं पाता है। और अगर किसी बच्चे को ये प्रैक्टिस हो ही नहीं कि फास्टली अपन किस तरह से इसको कन्वर्ट करें वन और टू में, तो वो तो बहुत बड़ी मूर्खता कर रहा है ना। उसको जल्दी आना चाहिए, ऐसे नहीं आपने क्वेश्चन एक बनाया दो बनाया, वो सीखने के दौरान हो गया, पर फास्टली कैसे करना उसको देखो आप। यहां सबसे पहले जैसा रूप बना उसको ऐसे देखो आप, हमारे पास v है तो इसको v बाई we लिख दो, अपनी ओर से कुछ मत करना, बराबर जैसा भी डिपेंडेंस है वैसे कर दो। यहां कितना गामा है तो गामा अपॉन गामा इनटू ये m अपॉन एम। पहले अपनी ओर से कुछ नहीं करना, जैसे मैं बता रहा हूं उस तरह से आप इसको बदल लो। बात क्लियर? अच्छा, अब गैस पहले कौन सी देखो नाइट्रोजन गैस है, फिर कौन सी हीलियम गैस है, इसको वन इसको टू मान लो, इसको वन मान लो, इसको मान लो, टू मान लो, या जैसी है वैसे लिख दो। तो देखो अगर ये इसकी डिपेंडेंस है, मान लो मैं इसी को वन के रूप में लिखता तो यहां लिखता कौन सा, देखो एन टू, ये किसका होता एन टू, ये किसका होता एन टू, ऐसे करता ना, यानी या वन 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 या टू टू टू। यदि इसको जिस रूप में ले रहे हो पहले उसका काम तमाम कर दो, तो नाइट्रोजन है ना, तो मान लो ये किसका है, नाइट्रोजन का है, गामा ऊपर था ये लो साहब, ये था, इस तरह से बदल लो पहले, बचा हुआ अपने आप ही कौन सा बन गया, हीलियम का। ये लो साहब, हीलियम, हीलियम और हीलियम, काम तैयार हो गया, आधा काम तो हो चुका। अब रहा कि इनके एम कितने, चलो एम का काम भी निपटा दूं, देखो पहले ही एम का काम भी निपटा दूं पहले पूरा। तो इसमें ये तो अभी वैल्यू बताऊंगा मैं, सिखाऊंगा आपको। एम एस टू कितना फोर और नाइट्रोजन कितना हुआ ट्वेंटी एट, यहां तक भी कोई इश्यू नहीं है। अब काम शुरू होता है सही कि इन सब की गामा वगैरह कैसे याद करना है। तो देखो जितने प्रकार की हमारे पास गैसें हैं उन सारे प्रकार की गैसों में जो डिग्री ऑफ फ्रीडम है, आप जानते हैं डिग्री ऑफ फ्रीडम जो आप याद करते हो वो है कितने, वो तीन, पांच, छह और ये सात। मोनोएटॉमिक, डाईएटॉमिक और कौन सी पॉलीएटॉमिक गैसेस। ये किसका है जानते हैं आप, मोनोएटॉमिक गैस के लिए, ये किसके लिए है, डाईएटॉमिक के लिए, और ये वैसे किसके लिए है, ट्राई एटॉमिक के। परंतु ये पता नहीं है कि छह किसका और सात किसका है। तो इसका भी ये तरीका होता है कि छह और सात में एक तो गैस है कौन सी आपकी अरेखीय, और एक कौन सी होती है बच्चों रेखीय। जो अरेखीय है या नॉन लीनियर, इंग्लिश में बोलते हैं नॉन लीनियर, तो अरेखीय में यहां सब बन रहा है तीन दिख रहा है आपको, तीन, तो इसमें कितनी एक दो तीन, तीन लाइनें हैं। जो भी एक तीन का सा एक आपको आधार मिल रहा है, तीन को दो से गुणा करो कितना छह, तो तीन किसका है, छह किसका, अरेखीय का है। यानी ये किसका है, देखो ये जो आपको दिख रहा है बच्चों छह, ये छह किसका है, ये अरेखीय का है। तो अपने आप ये किसका हो चुका, रेखीय का हो गया। देखो तो पहले तो ये याद करो कि इसका एफ कितना है, तीन पांच छह और सात, पता लगाया कौन सा पहले मोनोएटॉमिक, डायटोमिक, फिर कौन सा पॉलीएटॉमिक, जिसमें भी दो प्रकार के थी, कौन सी लीनियर और कौन सी नॉन लीनियर। तो वहां पता लगा छह और सात किसका है, तो छह और सात को अपन ने बाउंड कर दिया आपकी छह किसका है, नॉन लीनियर का, यानी अरेखीय का, सात किसका है, रेखीय। अब बात आती है किसकी, गामा की। तो गामा जो है ना, वैसे तो आपको ध्यान होगा कि गामा इक्वल टू होता है वन प्लस कितना दो बटा एफ, पर फिर भी बहुत जल्दी अगर आपको इसको सीखना हो तो गामा जो है ना प्यारे बच्चों सारे गैसों के लिए, उसमें पहले ये डाटा है उनको आप याद कर लो ऐसे। देखो कितने, तीन पांच छह और सात कर लिए। उसके बाद कुछ नहीं करना, बस सब में दो बढ़ाना है, तीन और दो पांच, पांच और दो सात, छह और दो आठ, सात और दो नौ। ये इसकी गामा है। किसकी, मोनोएटॉमिक, डायटोमिक, ये कौन सा नॉन लीनियर, ये कौन सा लीनियर। हमारे पास गैस कौन सी थी बच्चों, एक तो थी डायटोमिक, नाइट्रोजन गैस है, उसका कितना हुआ सात बटा पांच, और हीलियम का कितना पांच बटा तीन। वैल्यू आपको पुट करनी है। नाइट्रोजन का बोलो कितना हुआ सात बटा पांच, सेवन बाई फाइव अपॉन बोलो साहब पांच बटा तीन। अब इसको सॉल्व करना हमको, तो इसको सॉल्व करूं क्या, देखो ये पांच नीचे आ गया पच्चीस, तीन चला ऊपर, सात उड़ा दो इसको, तो सात इंटू चार, ये चार और सात और ये अट्ठाईस तो आपस में कैंसिल ही हो गए। अब अपने पास रहा कितना, देखो यहाँ वन अपॉन फाइव, ये है कितना फाइव बाई थ्री, और यहां पर भी कई समस्या आती है अंदर। देखो एक तो है एक बटा पांच, एक है भाग कितना पांच बटा तीन, तो इसको सोल्व करना भी नहीं आता। एक बटा पांच गुणा कर दूं कितना तीन बटा पांच, तो कितना तीन बटा पच्चीस, तो इसका वैल्यू आपको मिला तीन बटा पच्चीस, यानी कितना रूट तीन बटा पांच, ये इसका आंसर है। तो कितना यहाँ पर ये मुश्किल सा कैलकुलेशन है, परंतु ये सब मैं यहाँ समय दे रहा हूं आप लोगों को, वो सिर्फ पहले हमने इसको याद किया और उसके बाद देखो इसमें प्रॉपर तरह से वैल्यू आप लगा दो और बहुत अच्छे से इसका आंसर निकाल लो। गामा कैसे याद करना था और एफ कैसे, तीन पांच छह सात, पहले मोनो डाई, फिर कौन सा आपका पोली में कितना नॉन और लीनियर आ गया, फिर कितना तीन पांच छह सात तो नीचे लिखा, दो बढ़ा दिए, तो ऑटोमेटिक अपने को सारे गामा याद हो गए। नहीं क्या करते हैं इसमें बहुत समस्या रहती है, रटना पड़ता है, रटने का काम बहुत आसान हो गया इसमें, तो इसको आप काम में लें आगे प्रश्नों में। धन्यवाद बहुत बहुत आपका। तो क्वेश्चन आपका फिर है ट्वेंटी एट। हाँ पहले क्वेश्चन का आंसर देखो एक बार, उसका आंसर हमारे पास कितना देखो रूट ये फाइव बाई थ्री, ये इसका राइट आंसर है। ओके बढ़े आगे। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, इसमें है एक तीस मीटर पर सेकंड से एक स्थिर वस्तु की ओर गतिशील है, एक ट्रेन, एक ट्रेन गतिशील है, रेलगाड़ी के द्वारा उत्पन्न ध्वनि की आवृत्ति कितनी सौ हर्ट्ज है। ध्वनि का कुछ भाग वस्तु से परावर्तित होकर के वापस रेलगाड़ी के चालक द्वारा पहुंचता है, तो चालक द्वारा सुनी गई प्रतिध्वनि की आवृत्ति होगी। एक ट्रेन है, क्वेश्चन आपका कौन सा ट्वेंटी एट, ओके तो इसमें क्वेश्चन देखो आप, तीस मीटर पर सेकंड से स्थिर वस्तु की ओर गतिशील है, रेलगाड़ी के द्वारा उत्पन्न ध्वनि की आवृत्ति इतनी है, ध्वनि कुछ भाग वस्तु से अच्छा रिफ्लेक्शन होकर के आ रहा है। वेरी गुड, बहुत प्यारा प्रश्न है। तो इसको अपन यही समझ लें कि ये मान लो कोई दीवार है एक, और एक कोई ट्रेन मान लो, ये ट्रेन दीवार तो कैसी रेस्ट में है और ये ट्रेन इसके पास जा रही है। तो आपने इसके प्रश्न पढ़े होंगे कि जब इस प्रकार से कोई वेव यहां से रिफ्लेक्ट होके आ रही है तो ऐसे केस में आप क्या करें, इमेज मेथड से, जैसे कि अपन किसी समतल दर्पण के सामने खड़े होते हैं तो आपको जानकारी है अगर दर्पण रेस्ट में हो तो हम जिस वेग से दर्पण की तरफ जाते हैं उसी वेग से हमारी इमेज जो पीछे बनती है वो हमारे पास आती है। तो आप इसकी इमेज सोचो, इसकी इमेज बन गई पीछे यहाँ, इसकी इमेज बन गई देखो यहाँ पर। अगर हम इस तरफ जा रहे हैं तो इमेज हमारी तरफ आ रही है। इसका मतलब यहाँ सोर्स और ऑब्जर्वर दोनों क्या कर रहे हैं, एक दूसरे के पास आ रहे हैं। तो इस प्रकार के प्रश्नों में जो आप इसकी फ्रीक्वेंसी निकालेंगे, अपरेंट फ्रीक्वेंसी एन डैश, उसका वैल्यू कितना हुआ, N dash into N dash equal to कौन सा, एन, और एन थी कितनी पहले बोलो भाई, ये थी 100। अच्छा, फिर अपना काम था ध्वनि की स्पीड कितनी है, 330। ओके, यहां भी 330। अब चूंकि दोनों ही पास आ रहे हैं तो यहां पर भी फ्रीक्वेंसी को ऐड करने वाला इफेक्ट, यहां पर भी कौन सी फ्रीक्वेंसी बढ़ाने वाला इफेक्ट, तो यहां बढ़ाने के लिए प्लस, यहां बढ़ाने के लिए माइनस, पर स्पीड कितनी थी 30, ये लो साहब 30, यहां कौन सा 30, ओके। अब इसको सॉल्व कर दो, ये 100 इंटू कितना 360 अपॉन कितना 300, उड़ाओ इसको, कैंसिल, 300 उड़ा दो इसको कितना 120, तो 120 हर्ट्ज पहले कितनी थी तो 100 हर्ट्ज थी, अब उसको कितना सुनेगा 120 हर्ट्ज सुनाई देगा, तो आपका आंसर कितना 120 हर्ट्ज। ठीक है, अभी बढ़े आगे। हाँ जी, तो अगला क्वेश्चन देखें आप 29, इसमें पूछा है कि वायु में साउंड वेव कैसी होती हैं, लॉन्गिट्यूडनल होती हैं, क्यों ट्रांसवर्स क्यों नहीं होती हैं? तो ट्रांसवर्स होने के लिए उसमें क्या चाहिए, दृढ़ता गुणांक, जबकि गैसों में और वायु में दृढ़ता प्रत्यास्थता गुणांक नहीं होता है, इसलिए ऐसा होता है। ओके, तो इसका आंसर क्या हुआ कि air does not have a modulus of rigidity, वायु में दृढ़ता गुणांक नहीं होता है, इसलिए वेव किस प्रकार की होती है, लॉन्गिट्यूडिनल। ओके साहब, बढ़े आगे। तो क्वेश्चन 30 इसमें है, यदि x is equal to A sin omega t plus this तथा x dash equal to A cos omega t है, दोनों तरंगों के बीच कलांतर कितना है? तो कलांतर का जब भी कोई क्वेश्चन आता है, एक तो ध्यान रखो हमेशा कि उसमें हमेशा या तो जो आपके पास दो दे रखी हैं डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन या कौन सी वेलोसिटी की इक्वेशन या कोई डिस्प्लेसमेंट की वेलोसिटी की जो भी हैं, उनमें सारे के सारे डिजाइन जो उनका होना या तो प्लस साइन में होनी चाहिए या प्लस कौन से कोस। जैसा कि आप जानते हो इन सारे ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस का जो मूल है वो कौन सा प्लस साइन है, उसी से हम लोग उससे बनाते हैं, उसे आगे पीछे करते हैं, तो सबको प्लस साइन में कन्वर्ट करना बेहतर रहता है, इसलिए आप उसको प्लस साइन बदल लें। जैसे आप सोचो पहला जो है ना एक्स, एक्स हमारे पास कितना है, वो है ए साइन ये ओमेगा टी प्लस कितना पाई बाई सिक्स, यानी कितना तीस डिग्री है। ये है ए कोस, एक्स डैश जो है मेरे प्यारे बच्चों वो है कितना ए कोस, इसको बदल लो ए साइन, और कितना ओमेगा टी प्लस कितना पाई बाई टू, यानी नब्बे डिग्री। अब इसकी फेज आप चेक करेंगे तो इसकी फेज कितनी है, ओमेगा टी प्लस कितना तीस, ये ओमेगा टी प्लस कितना नब्बे, इसकी फेज ज्यादा इसकी फेज कम है, कितनी नाइनटी में से घटाओ कितना तीस, साठ डिग्री हो गया। तो वैसे इसमें से पूरा इस फेज में से घटाओगे ना, माइनस करोगे तो डेल्टा फाई हमारे पास कितना हुआ सिक्सटी डिग्री, जिसको अपन लिखते हैं कितना पाई बाई थ्री। तो इसमें एक्स डैश की फेज कैसी है, एक्स से ज्यादा है, तो आंसर आपका रहा कौन सा, pi by three, answer first. Okay, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं थर्टी वन। इसमें क्या पूछा हमसे, दो तरंगों द्वारा निष्पन्न उत्पन्न किए जा रहे हैं जिनकी समीकरण y1 और y2 आपको दी जा रही है, तो प्रति सेकंड सुनाई देने वाले विस्पंदों की संख्या कितनी है। मैंने अभी देखो जो पीछे क्वेश्चन आया था एक, वहां मैंने आपको सिखाया था कि इस प्रकार के प्रश्नों में ये ओमेगा जो है इससे अपन फ्रीक्वेंसी निकालेंगे और इससे निकालेंगे, तो मैंने कहा था पहले इनका डिफरेंस कर लो, तो एक हजार में से अपन घटाएं कितना नाइन नाइन एट, तो बचा कितना दो, उसका आधा कर दो वन, या इससे पहले इसकी फ्रीक्वेंसी निकाल लो, इससे निकाल लो, तो इससे कितनी पांच सौ, इससे कुछ और बाई की एक डिफरेंस कम रहेगा, तो इससे कितना एक विस्पंद सुन जाएगा। अरे भाई मेरी बात समझ गए ना, यानी इससे फ्रीक्वेंसी पर निकालेंगे तो है कितना ये, ये है टू पाई एफ, जिसका वैल्यू कितना हमारे पास है एक हजार पाई, तो पाई से पाई कैंसिल, एफ कितना एफ वन मान लो इसको एफ वन कह दूं तो हजार बटा दो कितना पांच सौ हर्ट्ज आ गया। इससे कितना आएगा, ये है चार सौ निन्यानवे, फोर नाइन नाइन आएगा। तो दोनों को साथ अपन करें वाइब्रेट तो कितना उनका डिफरेंस एक विस्पंद आपको सुनाई देगा, तो आंसर कितना आएगा थर्ड। बस समझ गया ना, पहले भी क्वेश्चन था, पर अब मैं कह रहा हूं कि इस तरह से लिखें उससे अच्छा कि अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है ना तो तुरंत पहले इसमें से इसे घटा दो और उसको हाफ कर दो, उतना इसमें विस्पंद आपको सुनाई दे देगा, तो इसलिए इजी रहता है। क्वेश्चन थर्टी टू, इसमें है कि सही कथन चुनिए, तो विस्पंद विनाशी व्यतिकरण के कारण उत्पन्न होता है, नहीं साहब, मनुष्यों को सुनाई पड़ने वाली अधिकतम विस्पंद आवृत्ति कितनी बीस, नहीं, मैक्सिमम कितनी दस होती है। फिर भी एक हेल्दी पर्सन अच्छे से सात, छह या सात विस्पंद ही सुन पाता है। क्यों? इसका रीजन है, आपने पढ़ा होगा एक पॉइंट, परसिस्टेंस ऑफ हियरिंग, श्रवण निर्बंध काल कितना होता है, वन अपॉन टेन सेकेंड।
वन अपॉन टेन सेकेंड, यानी उसमें एक ध्वनि और दूसरी ध्वनि के बीच का क्रमागत का समय अंतराल कितना वन अपॉन टेन सेकेंड हो तो वो दो ध्वनि आपको स्पष्ट स्पष्ट सुनाई देती हैं। यदि उनके उनसे कम समय अंतराल हो जाता है ना तो फिर आपको वो सुनाई देती नहीं है। बात क्लियर है ना? तो इसमें ज्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है कि मनुष्यों को सुनाई पड़ने वाली अधिकतम विस्पंद आवृत्ति जो एक बहुत आइडियल कंडीशन में हम दस मानते हैं, फिर कितने सात के आसपास इसका आंसर लेते हैं, बीस तो विस्पंद तो बन जाएंगे परंतु व्यक्ति को सुनाई नहीं देंगे। इसलिए ये कह रहा है कि सुनाई पड़ने वाली गलत है, तो बनने वाली तो चल जाता। फिर कह रहा है कि विस्पंद डोपलर प्रभाव के कारण नहीं है भाई, विस्पंद एक सामान्य दो तरंगों के अध्यारोपण के कारण ही होता है। बस उसमें शर्त है कि दो जो तरंगे हैं वो कैसी होनी चाहिए, रफली सेम फ्रीक्वेंसी की होनी चाहिए, रफली सेम, हल्का डिफरेंस जरूरी है। ओके, अब आता है ये तो गलत हो गया। फिर है विस्पंद दो लगभग बराबर आवृत्ति की तरंगों के अध्यारोपण से, बिल्कुल सही जो मैं बात पहले कर रहा था वही तो है। दो रफली सेम फ्रीक्वेंसी की साउंड वेव हैं, उनको एक साथ वाइब्रेट करने से हमें विस्पंद सुनाई देते हैं। ये इस तरह से आपका आंसर हो गया कौन सा, फोर्थ। ओके, बढ़े आगे, क्वेश्चन थर्टी थ्री। थर्टी थ्री में हमसे क्या पूछा देखो कि एक गैस में एक मीटर और एक पॉइंट जीरो एक मीटर लैम्डा की दो तरंगें अध्यारोपित होने पर तीन सेकंड में दस विस्पंद आपको सुनते हैं, तो माध्यम में ध्वनि का वेग कितना है। ओके, एक गैस में एक मीटर और एक पॉइंट जीरो एक मीटर लैम्डा की, लैम्डा आपको दे रखा है, फ्रीक्वेंसी और वेव आपसे पूछी है। तो एक तो देखो V is equal to कौन सा एन लैम्डा होता है, इससे पर निकालते हैं एन, तो कितना v upon lambda. V तो है कांस्टेंट, लैम्डा बदल रहे हैं तो उसकी फ्रीक्वेंसी बदलती है। और अब इस रूप में अगर आप इसमें निकालते हैं बीट्स, लैम्डा के अलग अलग होने पे जो विस्पंद आवृत्ति बी होती है वो है कितनी, v को अपन मान ले कांस्टेंट, तो मैं कर दूं वन अपॉन कितना लैम्डा वन माइनस कौन सा वन अपॉन लैम्डा टू। दो इक्वेशन थी, मैं इसको डिफरेंस कर दूं, यानी एक तो एन वन के रूप में v upon lambda one, N two कितना v upon lambda two, difference कर दूं जिसमें N one minus N two, N one minus N two. देखो इसमें लैम्डा के बढ़ने से बढ़ने से फ्रीक्वेंसी घट जाएगी, इसका मतलब ये है कि एन वन और एन टू क्या वैल्यू निकालोगे तो लैम्डा कैसी ज्यादा बढ़ाई ना, तो निश्चित रूप से एन टू का मान कैसा एन वन से कम है, इसलिए मैंने इस तरह से लिख दिया। अब विस्पंद आपको कितने सुने हैं, विस्पंद होते क्या है, प्रति सेकंड कितने सुने, तो आप देखिए तीन सेकंड में दस सुने तो एक में कितने सुने, दस बटा तीन, तो बी हमारे पास कितना दस बटा तीन आ गया।
V हमको फाइंड करना है। लेमडा वन पहले कितनी थी, एक मीटर, तो वन अपॉन वन माइनस कितना वन अपॉन बाद में कितना वन पॉइंट जीरो वन, ये लो वन पॉइंट जीरो वन। अब इसको अपन सॉल्व करेंगे तो दस बटा तीन, जिसको अपन चाहें तो तीन पॉइंट तीन तीन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर इसको मैं यहां लिखूं तीन पॉइंट तीन तीन, very good, into V, so equal to V बराबर। अब इसका एलसीएम कितना है, वन इंटू दिस, तो इसको तो मैं ऐसे वन पॉइंट जीरो वन ही कर दूं, फिर है वन पॉइंट जीरो वन माइनस कितना वन, तो उसका डिफरेंस करते कितना पॉइंट जीरो वन। अब मैं चाहूं तो इसका पॉइंट इसका हटा दूं, तो रफली हमारे पास ये v अपॉन कितना हो गया वन पॉइंट जीरो वन, और पॉइंट वैसे हटा चुका हूं ना, देखो पॉइंट अगर मैं यहां हटा चुका हूं तो मेरे पास यहां जो वैल्यू आई वो कितनी, पॉइंट को हटाने पे एक बटा यानी वन अपॉन कितना वन जीरो वन ही आया। अब इससे अपने को क्या नहीं, sorry upon V upon this, V upon कितना वन जीरो वन। अब इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो तो तीन पॉइंट तीन तीन को एक जीरो एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने पास अब तीन सौ तीस तीस से तो आंसर बढ़ा और एक सौ एक है, तो मेरे हिसाब से आपका आंसर कितना तीन सौ छत्तीस पॉइंट सात अप्रोक्सीमेट आ जाना चाहिए। भी अगर सौ होता ना ये तो कितना तीन सौ तैंतीस बनता है, हल्का सा बड़ा है, तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर कितना three three six point seven metre per second आ जाएगा। ओके, एक बार कंफर्म कर लूं मैं इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री बिल्कुल सही इसका आंसर three three six point seven, जो भी इसका आंसर है बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। बढ़े आगे भाई। ओके, तो क्वेश्चन थर्टी फोर इसमें कह रहा कि समान आवृत्ति की दो तरंगे, सॉरी समान आवृत्ति की तीन तरंगों के आयाम कितने, दस माइक्रोमीटर, चार माइक्रोमीटर, सात माइक्रोमीटर हैं, जो एक निश्चित बिंदु पर पाई बाय टू के क्रमागत कलांतर के साथ पहुंचती है, तब इसका परिणामी तरंग का आयाम कितना होगा? दस, चार और सात। चलो साहब, मान लो एक तो है दस माइक्रोमीटर आयाम की और फिर उससे नाइन्टी के कोण पे कितना चार, ये चार माइक्रोमीटर की, फिर इससे भी नाइन्टी पर कितनी सात की, ये लो सात माइक्रोमीटर, ये आपस में सुपर इंपोज हो रहे हैं। अब दस और सात कैसे हैं विपरीत कला में, दोनों के अपोजिट होने से इसका नेट कितना हुआ दस माइनस सात कितना तीन। तो अगर इसको सोल्व करेंगे तो देखो इनमें से डिफरेंस करने पर ये शेष रह गया आपका कितना, 10 माइनस सात कितना, 3 माइक्रोमीटर। अब ये 3 और 4 किस कोण पे हैं, देखो 3 और 4 है 90 डिग्री पे, इसलिए इनका अपन निकालेंगे रिजल्टेंट, तो ये आ गया। और ये कितना देखो, 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर का रूट, तो इसका जो रिजल्टेंट आएगा ना एम्पलीट्यूड, वो कितना होगा, 3 4 9 16 25, ये हो गया 5 माइक्रोमीटर। रूट करना था ना भाई, 3 का स्क्वायर कितना, 9 का, फिर प्लस कितना 16 का रूट करना था, 5 माइक्रोमीटर। तो बिल्कुल इसका अच्छा सा आंसर किसमें, माइक्रोमीटर में 5 आ जाएगा। ओके, क्वेश्चन 35 पे पहुंच जाएं। अच्छा, ये क्वेश्चन तो पहले अपन ने डिस्कस किया था, वो ये देखो कि दिए गए चित्र में एक आपतित स्पंद पी का दृढ़ सिरे से परावर्तन को दर्शाया गया है, तो ए बी सी डी में से कौन सा स्पंद सही रूप में होगा। अच्छा, अब ये है कौन सा, देखो ये एंड कौन सा रिजिड है और वेव जा रही इस तरफ है। हमने आपको सिखाया था कि अगर ऐसा होता है सबसे पहले इसको आप रिवर्स बना लो, ये येलो, इसको उल्टा कर दो, ये येलो, ये इसका आंसर है। ऐसा किसमें है देख लो आप, ये रहा, ये तो ऊपर है गलत है, ये भी ऊपर है गलत है, इसमें तो ये वाला पोर्शन पहले है ना, देखो इसकी शेप थोड़ी सी है तो उस रूप में भी, पर गलत है क्योंकि इसमें ये वाला पोर्शन देखो आप आगे तरफ आना चाहिए। तो राइट आंसर कौन सा, फोर्थ। हमने सिखाया था कि दृढ़ सिरे से इसके परावर्तन होने पर पहले उसको पलटो फिर उसको उलट दो, और फ्री से तो ओनली उसको पलटना है, डायरेक्शन को रिवर्स करना है, क्योंकि यहां पर आपको कोई दिक्कत नहीं भाई, जो सिखाया था वो बिल्कुल आपका काम आ रहा है। तो इसलिए बहुत अच्छे से इसको आप देखें वीडियो को, आपका इसमें हेल्प होने वाला है बहुत शानदार। आओ बढ़ो क्वेश्चन नंबर 36। ये चीजें भी अपन डिस्कस की थी, वो सारी काम क्या काम की बात है। देखो क्वेश्चन कह रहा है एक रस्सी में एक तरंग ट्रेवल कर रही है और किसी क्षण रस्सी की आकृति को चित्र में दर्शाया गया है। इस क्षण बिंदु ए ऊपर की ओर गति कर रहा है, तो निम्न में से कौन सा कथन सत्य होगा। अभी देखो मैंने आपको सिखाया था कि इस वाले पोर्शन में अगर ये पार्टिकल इस प्रकार से ओसिलेट करते हैं तो तरंग इस तरफ गति करती है। यहां देखो अक्ष दिखा रखा है कि अक्ष इधर बढ़ रहा है, ये वाई इधर बढ़ रहा है। ये इसका मतलब ये नहीं, इस तीर का मतलब ये नहीं कि वेव इस तरफ मूव कर रही है, ध्यान देना जैसे ये सिर्फ अक्ष के रूप में दिखा रहा है, अक्ष इधर बढ़ रहा है, इधर अक्ष घट रहा है, बस इतना ही शो कर रहा है। हमें खुद पता करनी है कि वेव कैसे मूव कर रही है। याद करो मैंने कुछ देर पहले कहा था कि जो जहां कंकड़ अपन डालते हैं वो वाला पोर्शन नीचे जाता है, ये पोर्शन नीचे जा रहा है तब वेव इस तरफ मूव करती है। यहां तो देखो ये वाला पोर्शन ऊपर जा रहा है, इसका मतलब वेव जा रही है इस तरफ। बहुत ध्यान दे लो आप, ये निश्चित रूप से वेव कैसे मूव कर रही है, वेव राइट वार्ड नहीं जाकर के लेफ्ट वार्ड यानी बाईं तरफ मूव कर रही है।
बात पता लग गई? तो पहला इसमें कि तरंग दाईं ओर गति कर रही है, नहीं साहब कैसी बाईं तरफ जा रही है। उसके बाद देखो कि तरंग का आयाम इस क्षण बी के विस्थापन के बराबर है। बी कहाँ है? बी ये बिल्कुल ये आयाम है, सही बात है, ये तो बिल्कुल सही बात कह रहा है। फिर आओ, इस क्षण सी का वेग भी ऊपर की ओर निर्देशित है। भाई सी का तो किस तरफ है, अगर ये वाला भाग, ये वाला भाग ऊपर जा रहा है तो इसमें ये वाला भाग तो नीचे जाएगा ना, ये नीचे मूव करेगा और इसीलिए वेव कैसे मूव कर रही है, लेफ्ट वार्ड, बिल्कुल गलत है ये। ए और सी के मध्य का कलांतर पाई बाय फोर है, बिल्कुल गलत है। तो आपका आंसर कौन सा है, सेकंड। ओके, बहुत प्यारा प्रश्न है, वेव को शो करने वाला बहुत शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन 37, आइए साहब, एक खुले पाइप को अचानक बंद किया जाता है तो यह पाया जाता है कि बंद पाइप का द्वितीय अधिस्वरक वास्तविक पाइप के प्रथम अधिस्वरक से 100 हर्ट्ज ज्यादा है, तो खुले पाइप की मूल आवृत्ति कितनी है वो आपको पता करनी है। ये क्वेश्चन अपन ने दो तीन पहले भी इस तरह की लैंग्वेज के पढ़े थे, जैसे मैंने सिखाया था उसी बात को वापस गौर करना ढंग से, बस ज्यादा दिमाग मत लगाना। सुनो, एक खुले पाइप को अचानक बंद किया, कोई खुला पाइप था ये, ये मान लो ये खुला पाइप है, इसको अपन ने अचानक क्या कर दिया, बंद कर दिया, चलो कर दिया। तो पहले था ओ ओ पी, अब सी ओ बन गया, कोई समस्या नहीं है। तो ये पाया जाता है कि बंद पाइप का द्वितीय अधिस्वरक, बंद वाले का द्वितीय, यानी कितना we upon length होती है, तो लेंथ हमने उसी को तो किया ना, तो लेंथ कांस्टेंट है, तो we upon four L, ये तो किसका, इसका मूल है, पर क्या कहा द्वितीय अधिस्वरक, तो पहला कितना थ्री, दूसरा कितना थ्री, सॉरी पहला तो वन है, फिर कितना थ्री वाला, फिर कौन सा आपका फाइव वाला। तो इसका मतलब पूछा कौन सा द्वितीय अधिस्वरक, किसका, बंद वाले का, बंद वाले का, इसलिए यहां तो कितना five V upon four L. ये लो साहब, ये वास्तविक पाइप जो ये वाला है कि प्रथम अधिस्वरक, इसका फर्स्ट कितना देखो वी अपॉन टू एल, ये तो है आपका मूल, और प्रथम अधिस्वरक का मतलब हो गया इसके ठीक बाद पहला होता है वो है कितना two V upon two L. अब सोचो कि नई यानी सीओपी का तो कौन सा, सीओपी का सेकंड ओवरटोन, सीओपी का सेकंड ओवरटोन प्रथम, ये ओओपी जो ओपन वाली है उसके प्रथम अधिस्वरक से 100 ज्यादा है, ये इससे 100 ज्यादा है। इसका मतलब ये हुआ, चाहो तो मैं इसको देखो ऐसे कर दूं, ये पांच वी अपॉन फोर एल है ना, ये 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 किसके बराबर है, ये प्लस, ध्यान दो, ये प्लस किसके 100 के बराबर है। अगर इसी को आप समझो तो five V upon four L बराबर क्या हुआ, two V upon two L plus कितना 100 आ गया। बात क्लियर। अब पूछा हमसे है तो खुले पाइप की मूल आवृत्ति, इसका मतलब v upon two L आपसे पूछ लिया, यानी आपको v upon two L का मान आपसे पूछा है, कोई समस्या नहीं है। अब इसको सॉल्व कर लो देखो, तो आओ अपने पास इसमें है कि five V upon four L बराबर क्या था ये, तो इसको उधर ले आऊं, इसको उड़ा दूं क्या, माइनस कितना देखो we upon L बराबर कितना है हंड्रेड। इसको अच्छे से सॉल्व करने के लिए ऐसे करूं, इसको मैं फोर से कर दूं मल्टीप्लाई और फोर से करूं इसको डिवाइड, आसान रहता है ताकि इसका एलसीएम सेम हो जाए। अब फोर एल फोर एल यहाँ कितना फाइव we और कितना फोर we, difference करो तो यहाँ मेरे पास वैल्यू कितनी we upon four L आ गई, जिसका मान कितना है सौ। कितना वैल्यू आया सो। आपको क्या चाहिए we upon two L, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं यहाँ इस चार से कर दूं मल्टीप्लाई तो we upon कितना एल बराबर कितना हुआ चार सौ। मुझे क्या चाहिए, क्या चाहिए we upon इसका आधा करना है दो सौ, तो we upon two L का मान कितना हुआ दो सौ। तो आपका आंसर कितना आया, देखो आपको क्या चाहिए था we upon two L चाहिए था ना, तो आपका आंसर कितना हुआ देखो साहब दो सौ हर्ट्ज। ओके, कोई समस्या भी? तो सैंतीस में जो आंसर इसका है एक बार कंफर्म कर लेते हैं बच्चों आपके लिए, दो सौ हर्ट्ज बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, बढ़े आगे क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। थर्टी एट वैसे क्वेश्चन तो थोड़ा लंबा है पर इसको अपन अभी करेंगे तो बहुत ऐसे छोटा सा क्वेश्चन बन जाएगा। देखो अगर y equal to one upon दो प्लस थ्री एक्स स्क्वायर, अगर मैं इसको यही सॉल्व करूं तो ये कंडीशन कब है, is at t zero, t equal to zero पे इसका y कितना है वन अपॉन दो प्लस थ्री एक्स स्क्वायर है, और t equal to दो सेकंड पे कितना है देखो ये वाला है y is equal to this. बात क्लियर? ऐसे अगर प्रश्न आते हैं और बहुत तुरंत इसका आपको आंसर निकालना है तो आप ये सोचो पहले कि टी जीरो पर हमारे पास y ये था, तो इसका अगर मैं फाइंड करता हूं, देखो टी जीरो पर ध्यान देना कि t is equal to zero पर एक हमारे पास है कितना t बराबर दो सेकंड पर जो वेव जा रही थी, तो इसका आप निकाल लो मैक्सिमा और इसका भी आप निकाल लो मैक्सिमा। मतलब यहां y maximum कब होगा, सिंपल इक्वेशन है कि वन अपॉन दो प्लस तीन एक्स स्क्वायर में x का कितना मान हो कि y maximum आ जाए। साहब देखो आप, यदि इस x को आप प्लस में लें चाहे माइनस में लें, इसका स्क्वायर हमेशा कुछ इसमें ऐड होगा। मान लो जीरो भी आप लें, एक दो जितना भी आप मान लेंगे, आप जीरो के बाद कोई मान लेते हो ना, हमेशा ये वाला मान क्या होगा, बढ़ेगा और नेट मान घटेगा। तो y maximum सिर्फ x कितना जीरो के लिए, इसका मतलब यहाँ t zero पे इसका जो y maxima है वो कब है, x बराबर जीरो के लिए, बिल्कुल कहीं समस्या नहीं है। परंतु आप इस वाले फंक्शन में y मेरे पास कितना है वन अपॉन दिस, इस वाले में इस x का मान अपन क्या लें जिससे कि y क्या आ जाए मैक्सिमम। यहां पर भी इस x के किसी भी नॉन जीरो के लिए ये वैल्यू या तो कोई प्लस या माइनस आएगी। मैं कह रहा हूं ध्यान सुन लो कि जीरो से बड़े कोई मान को अपन लेंगे यहाँ पर x जो नेगेटिव हो चाहे कौन सा पॉजिटिव हो, यहाँ इसका स्क्वायर प्लस माइनस ऐड होगा। तो इस फंक्शन के कम से कम होने का मतलब है कि x माइनस टू जीरो होना चाहिए। x माइनस टू जीरो कब होगा, या उसके होने पे क्या फायदा, तो x माइनस टू बराबर जीरो होने का मतलब x कितना दो मीटर, यानी ये मैक्सिमा जो है ना, ये वाला मैक्सिमम, जहां इसका स्लोप कितना जीरो, पूरा आप मैथ करेंगे तो लंबा हो जाएगा। तो यहां मेरे प्यारे बच्चों x कितना हुआ दो मीटर। अब देखो इस मैक्सिमा से अगले मैक्सिमा के लिए ध्यान सुनो, इस मैक्सिमा से अगले मैक्सिमा को प्राप्त होने में दो सेकंड का समय लग रहा है, पर दूरी तय कितनी करी है दो मीटर, यानी अब स्पीड कितनी आई, इसकी अपन स्पीड निकालेंगे तो स्पीड हमारे पास कितनी है, देखो स्पीड आपको अब आसानी से मिल जाएगी, वो कितनी है, समय, स्पीड होती है दूरी बटा समय, दूरी कितनी है दो मीटर, समय कितना दो, ये लो साहब एक मीटर पर सेकंड, बिल्कुल आसान। और यही तरीका NEET में प्रश्न करने के लिए आसानी से ऐसे आने वाले हर प्रश्न पे लगा सकते हो आप। ओके, तो आपका आंसर कितना बच्चों आया एक मीटर पर सेकंड। बिल्कुल, तो बड़ा क्वेश्चन लग रहा है पर वो छोटा सा क्वेश्चन है। ओके थैंक यू, बढ़े आगे चलो। तो क्वेश्चन थर्टी नाइन ये कह रहा है कि एक तरंग को इस प्रकार से अपन शो कर रहे हैं, एक्स मीटर में है, वाई कैसा सो टी सेकंड में है, तो ये व्यंजक क्या दिखा रहा है, क्या इसमें शो कर रहा है, कोई इश्यू नहीं है भाई। तो A sine this, very good. मैं इसमें आपको एक चीज सिखाता हूं, देखो कि वेव किस तरह से मूव करती है, उसकी अपन स्पीड कैसे निकालते हैं। तो पहले इसमें जो इक्वेशन है उसको मैं तो यहां लिख रहा हूं एक बार, y बराबर कितना है a साइन, ये हुआ टेन पाई एक्स प्लस कितना fifteen pi t plus pi by three, और y दे रखा आपने किसमें मीटर में, t किसमें है सेकंड में। ओके पेज खाली कर लें, आओ। अब इस प्रश्न में आप देखो कि वैसे जैसे y इज इक्वल टू हमारे पास ये तो आयाम तो हो गया, ये साइन है, कोई समस्या नहीं है, कहीं इसमें y a कोई अलग तो नहीं है ना, a तो a ही है। ओके चलो बढ़ो। अब अगर इस प्रकार के किसी भी प्रश्न में आपको velocity of transverse of wave निकालनी हो तो कैसे करेंगे। वेव जा रही है एक्स अक्ष में, तो एक्स अक्ष में मान लो टी सेकंड में वेव एक्स दूरी जा रही है, तो वेव की स्पीड क्या बनी, एक्स अपॉन टी बनी ना। इसलिए आप ऐसे जब भी कोई प्रश्न आए ना, उसमें सिर्फ एक्स और टी वाला जो फंक्शन है उसको यहां से हटा लिया करो, दस पाई एक्स प्लस पंद्रह पाई टी बराबर शून्य कर दिया करो।
और ऐसा करने के पश्चात देखो इसको मैं यहां से आगे ले जाऊं तो देखो मेरे पास वैल्यू आई 10 पाई एक्स बराबर माइनस का कितना 15 पाई टी। सही बात है, पाई से पाई को उड़ा दूं, यहां 10 को उड़ाता हूं, 10 को उड़ाता हूं तो बच्चों यहां क्या लग गया, पॉइंट लग गया 1.5। अब इसमें देखो एक्स अपॉन टी मैं निकालूंगा तो एक्स अपॉन टी मेरे पास कितना आया देखो माइनस का 1.5। ठीक है, एक्स किस मीटर में थी, टी सेकंड में था, तो ये वैल्यू आ गई कितनी, मीटर पर सेकंड। अब मैंने आपको कहा था कि एक्स अपॉन टी ही क्या है, we x है। अब ये we x है कैसा, नेगेटिव, इसका मतलब इसका मतलब ये है कि वेव किस तरफ ट्रेवल कर रही है, माइनस एक्स एक्स में ट्रेवल कर रही है, और उसकी स्पीड कितनी है, वो है 1.5 मीटर पर सेकेंड। जैसा मिल गई। अगर ये प्लस आता है तो प्लस एक्स में मूव करेगी, माइनस है तो माइनस में मूव करेगी। इसलिए आप हमेशा पढ़ते हो कि यहाँ प्लस दे रखा हो तो माइनस में मूव करती है, माइनस होने पे प्लस मूव करती है, वो आता इसी से ही है। एक काम हुआ, ये हमारे बहुत अच्छा पॉइंट है क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए और NEET के लिए खास तौर से। अब देखो इसमें और क्या बातें आपसे पूछी गई हैं, तो एक तो, तो पता मिल गया कि कौन सा कैसे मूव कर रही है, ये नेगेटिव मूव कर रही है। अच्छा फिर इसमें क्या है, वेलोसिटी भी तो आ गया क्वेश्चन तो हो गया भाई, यानी एक परसेंट हो गया ना कि तरंग कैसा नेगेटिव अक्ष में मूव कर रही है और उसकी स्पीड कितनी 1.5 मीटर, यहां तो ठीक है भाई। अब और क्या पूछा है इसकी लेमडा, ओके लेमडा आ जाओ तो, तो यहां ये कितना देखो ये के है, तो इससे अपन सॉल्व करेंगे तो टू पाई बाई लेमडा जो के होता है बराबर कितना हो गया 10 पाई, पाई से पाई को उड़ा दूं तो लेमडा हमारे पास कितना हुआ दो बटा दस यानी point two metre, point two metre. Very good. आ जाओ क्वेश्चन वापिस 39 में, तो इसकी लेमडा की तो ये जा किस तरफ रही है वो तो ठीक है, तो सेकंड हो चुका है। फिर इसमें दे रखा है कि तरंग दे तरंग ऋणात्मक अक्ष दिशा में पॉइंट दो मीटर लेमडा के साथ मूव कर रही है, ये भी सही है, तो इसका आंसर बी और सी सही है। तो प्यारे बच्चों आंसर कौन सा, second. Very good. Okay question number 40, तो 40 वाले क्वेश्चन में देखें आप कि एक हमारे पास कोई खींचा हुआ तार है, उसकी लंबाई कितनी है 114, तीन सेगमेंट में उसको डिवाइड किया गया, जिसकी आवृत्तियों का अनुपात कितना है 1 3 4, तो खंडों की लंबाइयों का अनुपात कितना होगा, खंडों की लंबाइयों का अनुपात कितना होगा, कोई दिक्कत नहीं है भाई। तो यहां तो अपन जानते हैं कि जो फ्रीक्वेंसी होती है प्यारे बच्चों वो तो कितनी होती है वन अपॉन एल के प्रोपोर्शनल होती है, इसलिए अगर मैं यहां पर रेशियो निकालता हूं तो N one ratio N two ratio N three वो कितना one upon L one, one upon L two, one upon L three. और लंबाइयां जो हैं, सॉरी सॉरी क्वेश्चन अपना थोड़ा सा अलग है, आवृत्तियों का अनुपात दे रखा है, लंबाई पूछी गई है। ओके सॉरी, वापिस बैक करता हूं। देखो तो जैसे कि अपन जानते हैं n समानुपाती कितना वन अपॉन एल था, तो इसी से सॉल्व करने पे L प्रोपोर्शनल कितना बच्चों वन अपॉन एन, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़े भाई। अब उसमें दे रखी है अपने को रेशियो, तो N one ratio N two ratio N three बराबर कितना हुआ देखो वन अपॉन, वापिस मैं गलती कर रहा हूं हल्की सी, कोई दिक्कत नहीं, गलती एक बार होती है फिर होती जाती है, एक कहावत है अपने, फिर भी अपन प्रयास करते हैं। वापस देखो हार कभी माननी नहीं चाहिए। तो L1 ratio कौन सा, L2 ratio कौन सा, L3 बराबर कितना बच्चों one upon N one, one upon N two, one upon N three और N कितना है एक तीन चार, तो वन बाई वन, वन बाई फिर कितना थ्री और वन बाई फोर। इसको सिंप्लीफाई करने के लिए प्यारे बच्चों मैं इसको बारह से कर रहा हूं मल्टीप्लाई। तो बारह से मल्टीप्लाई करने पर जो रेशियो आपको मिला यहां पर कितना बारह, रेशियो कितना चार और रेशियो तीन। अब कोई इश्यू नहीं है, अब सिर्फ आपको लंबाई बांटनी है। तो L1 का मान कितना होगा बारह अपॉन, इनको ऐड करो भाई, बारह और चार कितना सोलह और तीन कितना उन्नीस, किलो नाइनटीन इंटू कुल लंबाई हमारे पास कितनी थी one one four, one one four, एक तीन और चार, बारह चार और तीन। सही है भैया ना, कहीं कोई डाटा तो गलत नहीं लिया ना, बिल्कुल सही है। ओके, अब इसमें देखो आप कि अगर अपन इसमें सॉल्व करते हैं, बोलो अगर इसको अपन काटें यहां पर, तो काटने पर अगर 19 का अपन भाग दें 114 में, तो भाग जाता है इसमें कितनी बार, छह बार, चेक कर लो आराम से। और 12 को 6 से गुणा करो कितना हुआ 72, येलो। तो पहली लंबाई कितनी है इसमें 72 सेंटीमीटर। तो पहले ऑप्शन चेक कर लो, फर्स्ट कौन सी 72। ऐसी अपन फिर रेशो 4 में यानी उसका वन फोर्थ हो जाएगा, सो वन थर्ड, तो कितना 24, वन थर्ड हो रहा ना इसका रेशियो कितना, अगर दोनों की बात करता हूं तो कितना रेशियो तीन रेशियो वन है, तो इसके बेहतर होने पे उसका कितना वन थर्ड, इसका वन थर्ड कर दो, ये आ गया। तो ऐसे ऑप्शन बन जाएंगे ऐसे, बिल्कुल ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। तो आंसर कौन सा इसका आएगा, बिल्कुल फोर आ जाएगा। कर लो आराम से, एल टू निकालनी है तो कितना आएगा फोर अपॉन कितना नाइनटीन, तो फोर अपॉन नाइनटीन इंटू फिर ये आपका वन वन फोर, उड़ाओ कितना आए छह, चौबीस। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन आ जाओ।
इसमें है कि पॉइंट टू केजी पर मीटर रेखीय घनत्व वाली एक डोरी को 500 न्यूटन के बल से खींचा जाता है। 4 मीटर लंबाई तथा एक वन अपॉन पाई मीटर आयाम वाली अनुप्रस्थ तरंग इस पर चल रही है, तब तरंग की चाल कितनी है? आपको तरंग की चाल ज्ञात करनी है, समझे? तो तरंग की चाल इसमें अपन ज्ञात करेंगे तो इसमें कोई खास बात नहीं है। देखो तरंग की चाल आप देखो तो एक स्ट्रिंग है उसमें तरंग की चाल निकालनी है, तो तरंग की चाल जैसे है ना सोनोमीटर पढ़ते हैं अपन इस तरह से, तो यहाँ तना, तनाव से इसमें जो चाल आती है, ओके, तो v बराबर कितना होता है, रूट टी अपॉन कितना म्यू या स्मॉल एम। स्मॉल एम यहाँ पे है इकाई लंबाई का मास। तो मुझे बताओ कि इसमें तनाव कितना था बच्चों, 500 न्यूटन, येलो 500, और म्यू कितना था पॉइंट दो, येलो पॉइंट दो। बस अब तो कुछ है ही नहीं इसमें, केवल सॉल्व करना है। तो इसको अपन यहां से सॉल्व करेंगे तो देखो अगर इसमें देखो कैसे कैलकुलेशन करनी है, थोड़ी सी बात सीखो मेरे से आप इसमें कि ये तो है 500 अपॉन कितना पॉइंट दो है, तो इसकी कैलकुलेशन बहुत साफ सुथरी करने के लिए आप हमेशा प्रयास करा करो कि नीचे एक बन जाए, 10 बन जाए या कितना 100 बन जाए। ऐसा करने के लिए आप कुछ भी करो, जैसे मान लो पॉइंट टू था, मुझे इसको एक करना है तो 5 से गुणा करो ना तो पॉइंट एक बनता है, तो इसको 5 से गुणा कर दो, बस ये एक हो गया, खत्म यहां से। तो अब ऊपर है कितना देखो 2500 हो गया, ऊपर कितना हुआ 2500, इसका रूट कितना हुआ बोलो 50 मीटर पर सेकेंड। येलो कैलकुलेशन भी बहुत सही से होनी चाहिए जिससे समय कम से कम लगे। पॉइंट टू उठाओ, इसमें ऐसे करो, दो भाग दो, इससे अच्छा है कि गुणा कर दिया, फटाफट आंसर आ गया। हालांकि कई बार ऐसा होता है कि ये, पर आप सब अच्छे बच्चे यार कर लेते हो इतना तो, बोलो कर लोगे ना, वेरी गुड। हाँ तो प्यारे बच्चों देखिए अपन क्वेश्चन 42 जिसमें आपसे पूछा क्या कि a plane progressive wave is shown in the adjoining phase diagram, the wave equation of this wave if its position is shown at t is equal to 0। ठीक है भाई, तो दिख रहा है ना, उसी के आधार पे अपने को इसकी इक्वेशन है वो फॉर्म करनी है, वेव इक्वेशन। सबसे पहले देखो ये वेव मूव किस तरफ कर रही है, प्लस अक्ष में, तो माइनस आएगा, इसका मतलब या तो ये सही है या फिर कौन सी, ये सही है, एक बात क्लियर। दूसरा देखिए इसका एम्पलीट्यूड कितना है, 0.05 मीटर में है, कोई इशू नहीं है, तो इसका भी 0.05, ये भी 0.05, इसलिए आप इनको भी अब डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते कि कौन सी सही है, यहां तक ठीक मामला है। अब इसमें से कोई एक मामला, जैसे आप के या इसका जो ओमेगा में से एक चेक कर लो, उससे आपका आंसर है वो सही सही आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ देखो 2 पाई है ना, यहाँ कौन सा है 8 पाई। एक चीज आपको निकालनी है, देखो आप यहां से लेकर के यहां तक कितने cycle, one cycle, two cycle, two lambda बराबर कितना पॉइंट पांच मीटर है। यानी अगर मैं इसको देखूं ना तो टू लेमडा बराबर कितना है पॉइंट पांच, यानी कितना एक बटा दो, तो लेमडा कितना हुआ एक बटा चार मीटर आ गया। इसलिए इसका अपन निकालते हैं के, जो होता है कितना टू पाई अपॉन कितना लेमडा। तो इसको अपन यहां से सीखें तो टू पाई अपॉन लेमडा क्या था वन बाई फोर, इसका मतलब हमारे पास वैल्यू कितनी एट पाई आ गई लेमडा की। तो अब मैंने कहा था एक चीज निकालो, क्योंकि आपको सिर्फ इसमें टिक करना आंसर, मुझे इसमें से किसी एक को देखना है। ओके, अब इसमें जो के वाला पोर्शन था, के मेरे पास कितना आ चुका है वन सॉरी एट पाई आ गया। तो अगर मैं ओनली के वाले को चेक करता हूं ना, तो ध्यान दो y बराबर पॉइंट जीरो फाइव, ये लो साइन, और पहला पार्ट है उसको मैं यहां पे छोड़ रहा हूं एक बार, माइनस कितना के एक्स, तो ये हो गया आपका एट पाई एक्स। इस एट पाई को इसने कॉमन ले रखा है, तो देखो यहां पर इतना तो है और ये साइन और एट पाई को कॉमन लिया तो यहां शेष क्या रहा माइनस का एक्स, बस, क्योंकि सारो माइनस एक्स, ये माइनस एक्स, यहां पर भी कौन सा माइनस एक्स, पर उसमें देखो यहां पर कॉमन क्या ले रहे हैं अपन एट पाई, और एट पाई सिर्फ किसमें है ये रहा, इसलिए। और वास्तव में कोई दिक्कत नहीं, आप ओमेगा निकाल लीजिए इसका, अपने पास वेलोसिटी पड़ी उसे निकालना, बिल्कुल चेक करना, आराम से आपका आंसर कौन सा फोर्थ आ जाएगा, क्योंकि हमें यहाँ समय बचाना है, तो एक से आप इसका टिक है वो कर सकते हो, ठीक है। तो क्वेश्चन आपका 42 बिल्कुल शानदार क्वेश्चन है। अब अपन बढ़ते हैं 43 वाले क्वेश्चन में। आओ 43 में क्या कर रहा है, एक तरंग का आयाम शो कर रखा है, उसके डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन दे रखा है अपने को, तो कह रहा है the amplitude of a wave represented by displacement equation this will be, आपको दे रखा है डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन, और इस प्रकार की इक्वेशन हम लोगों ने इससे पहले वाले पंच में पंच सेवन में डिस्कस किए थे। मैंने कहा था इस प्रकार के प्रश्नों को हम फेजर डायग्राम से सॉल्व करेंगे, जिसमें इसका फेज ओमेगा टी है कितना, कोस मतलब साइन में कितना ओमेगा टी प्लस कितना पाई बाय टू, यानी दोनों कैसे हैं ये 90 फेज पर हैं। इसको याद करो, मैंने कहा था ए, ये बी था, ए और बी 90 के एंगल पे हैं, जब 90 पे हैं तो अगर इसको देखो यहां तो कितना था ये इस तरफ वाला, मैं कर दूं ए अपॉन वन अपॉन कितना रूट ए, और इसे ठीक 90 पे कौन सा वन अपॉन रूट बी, जब दोनों 90 पे हैं तो इन दोनों का नेट कितना बच्चों, इसका स्क्वायर प्लस इसके स्क्वायर का रूट। ओके, तो इसका आंसर निकालें अपन ए आर बराबर इसका स्क्वायर कितना वन अपॉन ए प्लस इसका स्क्वायर कितना वन अपॉन बी, इसका रूट, एलसीएम कितना हुआ ए बी, ये हो गया ए प्लस बी या बी प्लस ए, बात एक ही है। तो इसका एम्पलीट्यूड कितना आएगा देखो आप, root of A plus B upon A B. बिल्कुल शानदार क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते भी हैं, प्रैक्टिस करें आप इनकी बहुत शानदार से। ओके, बढ़े क्वेश्चन आगे, नेक्स्ट वाले पर 44 पर देखो, 44 में when a sound wave travel from water to air it, जब कोई साउंड वेव वाटर से किसमें ट्रेवल कर रही है, एयर में, तो उस पर वेव कौन साउंड वेव है, तो पढ़ो इसको, बहुत प्यारा प्रश्न देखो आप। अच्छा, इस प्रश्न को अपन ढंग से तभी कर पाएंगे जब आप पहले लाइट को जानते हो, उसको सही से समझेंगे। तो मैं इस क्वेश्चन के लिए पेज खाली कर लूं, आओ देखो, जैसे मान लो ये तो है कोई रिफ्रैक्टिंग सरफेस की इंटरफेस है, मैं ये मान लो कौन सा नॉर्मल, ये मान लो वाटर और ये मान लो एयर। लाइट के लिए अपन जानते हैं ये तो कौन सा डेंसर मीडियम होता है, ये कौन सा आपका रेयरर मीडियम, जानते हो ना, ठीक है। अब मान लो ये कोई एक लाइट वेव आ रही है, लाइट वेव, आप ये जानते हैं कि लाइट वेव का वाटर में जो स्पीड है उसके कंपेरेबल एयर में स्पीड ज्यादा होती है, और इसी कारण से आप देखो इसका जो पाथ होता है ये अपने इस बिना मुड़े पाथ की बजाय एयर में जब मूव करेगी तो इसका पाथ क्या बनता है, ये अभिलंब से नॉर्मल से क्या करती है, अवे, इस तरह से मुड़ जाती है। तो यहां से कॉन्सेप्ट बनाओ कि वेव हमेशा नॉर्मल से दूर कब हटती है, जब उसकी स्पीड बढ़ जाती है, उस स्पीड के कम होने पर वो नॉर्मल की तरफ मुड़ती है। बस इसी कॉन्सेप्ट पर यह है कौन सी, ये है लाइट वेव, प्रकाश। अब उल्टा देखो, तो दूसरा इसका केस था, अगर उसी को मैं लेता हूं यहां पर, ये मान लो इसका नॉर्मल, वाटर और ये एयर, पर आप जानते हैं साउंड वेव जो होती है ना, उसकी जो वेलोसिटी होती है वो जो मीडियम जितना डेंसर होता है उसमें स्पीड उतनी ही ज्यादा होती है। डेंसर में स्पीड ज्यादा होती है रे, और रेयर में कम होती है, यानी स्पीड ऑफ साउंड वो सॉलिड में ज्यादा होती है, लिक्विड में कम होती है और गैस में तो और सबसे कम होती है। इसका मतलब क्या हुआ कि जब साउंड वेव वाटर से एयर में जाएगी तो उसकी स्पीड कम हो जाएगी। वेरी गुड। तो देखो यही बात इसमें शामिल करता हूं। तो मान लो यहां से कोई साउंड वेव आ रही है जिसमें क्या बनते हैं, यहां तो ये आपका संपीड़न फिर विरलन ऐसे, तो मान लो ये वेव ऐसे आई, अब इसमें इसको जाना था ऐसे, परंतु आप देखो मैं आपको वापस बता दूं कि साउंड वेव की जो वेलोसिटी होती है, स्पीड होती है, वो सॉलिड में ज्यादा होती है, लिक्विड में और कम होती है, गैसेज में और कम होती है। इसका मतलब वो डेंसर से रेयर में जाने पे उसकी स्पीड घट जाती है। अब यदि इसकी स्पीड घट गई तो क्या करेगा भाई, स्पीड के कम होने पे क्या करेगा, ये तो नॉर्मल की तरफ मुड़ेगा ना, स्पीड के ज्यादा होने पे नॉर्मल से अवे और स्पीड के कम होने पे नॉर्मल की तरफ, इस तरह से बेंडिंग होती है। तो देखो दोनों क्वेश्चन बहुत ज्यादा है, दोनों तरह से आप इसको सोच लें कि लाइट के लिए कैसे होगा और साउंड के लिए कैसे होगा। अब इसका आंसर देखो क्या आएगा कि अभिलंब की ओर मुड़ती है, बिल्कुल साफ पहला ही आंसर आ गया, जरूरत ही नहीं आगे बढ़ने की। तो प्यारे बच्चों अब अपन पहुंच गए हैं लास्ट क्वेश्चन में। लास्ट क्वेश्चन आपका है 45। क्वेश्चन क्या कह रहा है, two persons A and B each carrying a source of frequency 300 hertz are standing a few meter apart. Starts A starts moving towards B with velocity this. If the speed of sound is 300 meter per second, which of the following is true? तो कौन सा सही है? आओ पहले अपन स्पेस निकाल लें यहां पर। तो क्वेश्चन ये है कि दो हमारे पास पर्सन है कोई ए और बी। ए के पास भी एक साउंड सोर्स है जिसकी फ्रीक्वेंसी कितनी 300 हर्ट्ज, बी भी है इसकी भी कितनी है 300 हर्ट्ज। दो हमारे पास साउंड सोर्स हो गए, दोनों सेम फ्रीक्वेंसी के हैं। ए चल रहा है इस तरफ किससे 30 मीटर पर सेकंड से। उस केस में जब ए इसके पास जा रहा है और खुद ही सुन रहा है, ध्यान सुनना, अगर ए इसके पास और खुद ही सुन रहा है उस केस में इसको तो मान ले अपन क्या सोर्स और इसको मान ले ऑब्जर्वर। उस केस में ये स्पीड क्या बन गई बच्चों, ये we note बन गई। ध्यान सुनना, क्योंकि यहाँ पे फ्रीक्वेंसी ए भी सुनेगा बी सुनेगा। मैं पहले ए की फ्रीक्वेंसी निकाल लेता हूं और चेक करता हूं उसके बारे में क्या कहानी आती है। देखो तो एन ए डैश बराबर एन ए डैश जो है वो है कितनी, इसकी फ्रीक्वेंसी रियल कितनी बच्चों 300 बराबर। अब वेलोसिटी ऑफ साउंड कितनी है वो तो है तो 300 अपॉन कितना 300। अब काम चेक करना है, ध्यान से देखना, यहाँ पे मूव कौन कर रहा है ऑब्जर्वर। मैंने कहा था ऑब्जर्वर we not ऊपर आएगा और पास आ रहा है तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, तो प्लस का कितना 30, वेरी गुड, जोड़ उड़ाओ इसको यहां से खत्म करो, और ये मेरे पास कितनी 330 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी आ गई। अब सुनो देखो, बी वास्तव में कितनी फ्रीक्वेंसी उत्पन्न कर रहा है 300, सुनी कितनी इसको 330। आप समझें इस एक के पास से 300 वाली भी पहुंच रही है और 330 भी पहुंच रही है, तो डिफरेंस कितना आया 30 हर्ट्ज। और आप जानते हैं जब विस्पंद आवृत्ति यहां पर बी 30 हर्ट्ज है या ऐसे मान लो कि देखो एक खुद उत्पन्न कर रहा है, खुद जो साउंड उत्पन्न कर रहा है वो भी खुद को सुन रही है और एक उससे सुन रही है। रियल में तो इसका तरीका ये रहेगा कि ये खुद सुन रहा है, एक तो खुद की फ्रीक्वेंसी कितनी 300 हर्ट्ज, एक उसके कारण सुनी कितना 330 हर्ट्ज, तो डिफरेंस कितना आया 30 हर्ट्ज का, तो कितनी विस्पंद आवृत्ति बन गई 30। ये 30 तो सुन ही नहीं सकती ना। आप जानते हैं एक हेल्दी पर्सन अधिकतम कितने 10 विस्पंद सुन सकता है, उससे अधिक संभव नहीं है। तो ये तो गलत हो गया। तब आ जाओ इसके आंसर में, देखो ये कह रहा है कि आदमी ए द्वारा सुने गए विस्पंद तो सुने ही नहीं, तो अधिक और कम की तुलना ही संभव नहीं है, गलत है साहब। वो तो कम अधिक तो सुनने के बाद तो तुलना करते हैं ना, सुनाई देंगे नहीं इन दोनों को तो। अच्छा फिर कैसा है कि आदमी बी द्वारा सुने गए विस्पंद कितने 30 हर्ट्ज है, नहीं बनने वाले 30 हैं, सुनने वाले 0 है, ये भी गलत है। तो आंसर कौन सा, both are correct, both are wrong, ये लो साहब। तो देखो आपने देखा इसमें हमने इस Topic जो कि Wave Theory और कौन सा था, Doppler Effect. Wave Theory से भी एक क्वेश्चन आना है, डॉपलर से एक क्वेश्चन पक्का आना है, एक वेव ऑप्टिक्स के अंदर भी होता है Doppler Effect ऑफ लाइट, उसका भी क्वेश्चन आने की संबंध रहती है। इसलिए बच्चों बहुत शानदार Topic है, अच्छे से इस जो 45 क्वेश्चन का जो एक episode था जिसको अपन नाम दे रहे हैं कौन सा Physics Punch कौन सा एट, ढंग से इसको तैयार करें, एक बार दो बार इसको पढ़ें, फिर भी कोई समस्या है तो आप CLC Sikar से संपर्क करें, क्योंकि आप जानते हैं आपकी अपनी CLC, आपकी अपनी CLC अभी सारे प्रकार के बैचेस रन कर रही है, प्री फाउंडेशन हो चाहे फाउंडेशन हो चाहे टारगेट हो, और इन सब में भी चाहे हिंदी मीडियम का हो चाहे कौन सा आपका इंग्लिश मीडियम का, सबके सेपरेट बैचेस, बैचेस है वो ऑनलाइन रनिंग मोड में है। मैंने फिर बता दूं, सारे प्रकार की बैचेस, सारे प्रकार के जो अपनी मीडियम है हिंदी और इंग्लिश मीडियम, जिसमें साथ आप ध्यान भी दें NEET और JEE, सारी प्रकार की जो भी आपकी रिक्वायरमेंट्स हैं उन सब के बैचेस कंटिन्यूअसली रनिंग में हैं। जितना जल्दी हो सके आप उसको ज्वाइन करें और जो और लोग हैं उनसे आगे निकलें, क्योंकि आपको पता है इस कोरोना के संकट काल में आपकी अपनी CLC ने जो बेहतर इनोवेशन किए हैं वो आने वाले समय में या अभी जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत फायदेमंद हैं भी और आगे होंगे। Okay, thank you, best of luck.